दोस्तों नमस्कार। ऐसे मौके बहुत कम आते हैं जब आपके साथ पॉलिटिशियन भी हो, और और ऐसे मौके तो बहुत ही कम होते हैं जब मंच के भीतर भी हमें लगता है कि पॉलिटिशियंस ज़्यादा हैं या वो बनना चाहते हैं। तो आज हमारा संदेश उन पॉलिटिशियंस के मद्देनज़र उन लोगों से है, इन्हें गिने चुने जो इस पॉलिटिक्स से घृणा करते हैं। सरकार ने नारा दिया, हल कल में जल हम 2024 तक लेकर आएँगे, और यहाँ का नारा है जल है तो कल है। और ये सवाल पहले दिन ही दिमाग में आया था कि पानी कहाँ से आएगा। मौजूदा वक्त में जो पार्लियामेंट है, आज़ादी के बाद से जितनी भी पार्लियामेंट हुई है उसमें सबसे ज़्यादा करोड़पति सांसदों की तादाद मौजूदा पार्लियामेंट में है। सबसे ज़्यादा क्रिमिनल पॉलिटिशियंस की तादाद पार्लियामेंट में है। मौजूदा वक्त में जो महाराष्ट्र की विधानसभा है, जब से विधानसभा के चुनाव शुरू हुए हैं, मौजूदा वक्त में सबसे ज़्यादा क्रिमिनल एमएलएज महाराष्ट्र विधानसभा में है। 165, 112 एमएलएस के खिलाफ कहीं ज़्यादा आईपीसी की गंभीर धाराएँ हैं। और मौजूदा वक्त में एमएलएज महाराष्ट्र के भी सबसे रईस हैं। एडीआर की ये रिपोर्ट बतलाती है, एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक राइट्स। इन बातों का जिक्र करना जरूरी है। हम लोग कोई किताब पढ़ते हैं तो भूमिका एक होती है। एक चीज़ तो दिमाग में रख लीजिए, आज हम लोग नागपुर के बारे में बात नहीं कर रहे हैं, आज हम लोग उस जल के संदर्भ में बात कर रहे हैं जहाँ पर इस देश के किसी भी हिस्से में आपके पास शानदार गाड़ी होगी, शानदार बंगला होगा, शानदार स्कूलों में बच्चे जाते होंगे, चार्टर्ड से घूम सकते होंगे, लेकिन पानी नहीं होगा, पानी दूषित होगा, साफ हवा नहीं होगी, तो क्या होगा? 2018 का आंकड़ा बतलाता है इस देश के भीतर सिर्फ पानी नहीं मिलना, पानी दूषित मिलना, साफ हवा नहीं मिलना, 35 लाख मत हत मौतें हुई हैं, हम उसको हत्या कहते हैं। 35 लाख लोग मरे हैं। डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट या औसतन बतलाती है कि जब से भारत में 91 के बाद से इकोनॉमिक रिफॉर्म शुरू हुआ, जब PV Narasimha Rao prime minister थे, मनमोहन सिंह उस समय फाइनेंस मिनिस्टर थे, उसके बाद से हिंदुस्तान की स्थिति बदल गई। एक किताब लिखी है जयराम रमेश ने इंदिरा गांधी के ऊपर में, इंदिरा गांधी का प्राकृतिक प्रेम। मौका मिले तो पढ़िएगा और पॉलिटिशियंस को पढ़ना चाहिए। उस किताब का एक ही मंत्र है, विकास की तेजी कहीं ऐसी ना हो, आर्थिक विकास की तेजी कहीं ऐसी ना हो कि पर्यावरण संतुलन हम लोग डगमगाने लगे और आखिर में उस विकास तले हमारी मौत हो जाए। इंदिरा गांधी बहुत सचेत रहती थी और उन्होंने उनके पत्र, जो कि बचपन में वो नेहरू को पत्र लिखा करती थी, महात्मा गांधी से जो उनके डायलॉग्स होते थे, उस संदर्भ में लिखा है। उनकी हत्या हो गई उन्नीस सौ चौरासी में, राजीव गांधी आ गए। लेकिन हमको लगता है कि हम लोग आज जो माइलस्टोन लें वो 91 लें। भारत को ज़रा 91 के ज़रिए समझने की कोशिश की जाए। 91 से लेकर उल्टा कर दीजिए 19, 2019, कमोवेश तीन दशक की यात्रा है भारत की। और हमने जिस पॉलिटिकल सिस्टम को मान्यता दे दी है, उस पॉलिटिकल सिस्टम के ज़रिए हम ये मानकर चल रहे हैं कि ये डेमोक्रेसी है। लेकिन यकीन जानिए, ये पूरा पॉलिटिकल सिस्टम हमको और आपको ख़त्म करने पर आमादा है। आज हम इसी पर बात करेंगे और उसके दायरे में हर कोई आता है। मौजूदा सरकार, मौजूदा वक्त की परिस्थिति जाहिर है सबसे ज़्यादा घातक है, क्योंकि इसने इंस्टीट्यूशंस को मानना बंद कर दिया है। लेकिन एक सिस्टम को हम लोग आज समझने की कोशिश करें, 2004 से 2012 तक, यानी 2004 का इलेक्शन, 2009 का इलेक्शन और 2014 से पहले का इलेक्शन की परिस्थिति, जिसमें नरेंद्र मोदी को अभी बीजेपी ने प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार नहीं बनाया था, इस देश की कॉरपोरेट ने 378 करोड़ रुपए डोनेशन दिए नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज को। जाहिर है इस पीरियड में कांग्रेस को ज़्यादा मिल रहे होंगे। दो हज़ार थ्री सेवेंटी एट करोड़ कॉरपोरेट दे रहा है पैसा पॉलिटिकल पार्टीज को।
2012 से 2016, बिल्कुल 2014 का इलेक्शन आपके जहन में रहना चाहिए। 378 दिया गया आठ साल में। 2012 से 2016 यानी साढ़े तीन साल का वक्त है और कॉरपोरेट पैसा देता है नौ सौ छप्पन करोड़ रुपए। और ये सारे जो है वाइट हैं। वाइट मतलब का ये हुआ कि इलेक्शन कमीशन को बतलाया गया है, जो नहीं बतलाया गया वो रकम अलग है, जो बतलाया गया है वो रकम हम आपसे जिक्र कर रहे हैं। 2016 से 2018 नौ सौ पिचासी करोड़ 18 लाख रुपए डोनेशन फिर दिए गए इस बीच में। मैक्सिमम डोनेशन जाहिर है सत्ता बीजेपी की है, पॉलिसी बीजेपी बनाती है, उसी के जरिए कानून बनेगा इस दौर में, तो उसके पास कॉरपोरेट ने पैसा दिया। वो कौन से कॉरपोरेट हाउसेज हैं जो पैसा दे रहे हैं, उनका काम क्या है? उनका काम है रियल एस्टेट, मैन्युफैक्चरिंग, इन दोनों ने सबसे ज़्यादा पैसा सरकार को दिया। Mining, construction, health care, education, power, oil, shipping industry, इन सभी कॉरपोरेट वालों ने सरकार को पैसा दिया। ये जो कॉरपोरेट से पैसा दिया जा रहा है, ये सरकार से क्या चाहते हैं? हम इस पे नहीं जाते हैं कि वो किसी एक घराने को लाभ दे रहे हैं, जो नाम जिक्र आ जाता है बार बार अंबानी अडानी या अभी उस पर ना जाइए। जनता के लिए समझने की समझ है कि जो कॉरपोरेट पैसा दे रहा है वो जरूर चाहेगा कि उसका जो प्रोडक्ट है या जिस बात का वो उत्पादन करता है या जिस काम को वो करता है उसके अनुकूल परिस्थितियां इस देश के भीतर बनी रहे। ये जितने हमने नाम लिया आपके सामने, ये सभी उस डेवलपमेंट प्रोसेस से जुड़े हुए हैं जिस डेवलपमेंट प्रोसेस को कमोवेश चाहे वो बीजेपी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो एनसीपी हो, शिवसेना हो, समाजवादी पार्टी हो, बीएसपी हो, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी, या बिहार चले जाइएगा तो आरजेडी हो, जेडीयू हो, साउथ चले जाइएगा तो, या उधर बंगाल में जाइएगा तो टीएमसी है, या फिर और दक्षिण की तरफ चले जाइएगा एआईडीएमके, डीएमके, जो भी आपके जहन में नाम आता है आते चले जाएगा। डेवलपमेंट का मतलब इनके लिए हिंदुस्तान का वो कॉरपोरेट जो कि किसी प्रोडक्ट को बनाता है, करता है और उसके ज़रिए उसको मुनाफा मिलता है, उस प्रोडक्ट को हमको आगे बढ़ाना है। ये एक बेसिक नियम है। जब आप डोनेशन देते हैं, वर्ल्ड वाइड यही नियम है। हमारे यहाँ जो डेवलपमेंट का मतलब माना गया, उस डेवलपमेंट का मतलब ये था सवाल ये नहीं है कि नागपुर शहर में सीमेंट की सड़क बन रही है, नागपुर शहर में मेट्रो बन रहा है, नागपुर शहर में कोलतार की सड़क खोद डाली गई, उसके अलग अलग डाटा है, हम उसको पे आए, लेकिन जरा ये समझने की कोशिश कीजिए डेवलपमेंट क्या है। क्या डेवलपमेंट का मतलब पुल बनना है? क्या डेवलपमेंट का मतलब सड़क बनना है? क्या डेवलपमेंट का मतलब हर उस इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाना है जो इंफ्रास्ट्रक्चर उस प्रकृति को ख़त्म कर रहा है जो प्रकृति आपकी ज़िंदगी से जुड़ी हुई है। अब चूंकि ये डेंजर लकीर पर आ गया है, डेंजर लकीर हम इसलिए कह रहे हैं कि यूनाइटेड नेशन में यूनिसेफ जो है उसकी रिपोर्ट है, डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट है, वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है। ये सारी रिपोर्ट आप देखिएगा तो आप लोग जिस उम्र में हैं और कईयों के बच्चों की शादी हो गई है, उनके बच्चे होंगे, यकीन जानिए 2030 के बाद इस देश के भीतर की जो स्थिति होने वाली है उसकी परिकल्पना आप अभी नहीं कर सकते हैं कि किस स्थिति में हम लोग जाने वाले हैं। इसका एहसास आपको सिर्फ हफ्ते में तीन दिन पानी बंद होने से हुआ है। चेन्नई में जो कि पर कैपिटा इनकम के हिसाब से देश में तीसरे नंबर पर आता है, वहाँ के लोगों को हो गया है कि इस बाल्टी लेकर सड़क पे खड़े हुए इंतजार कर रहे हैं कि पानी आ जाए। सवाल है इन सारी परिस्थितियों के बीच में भारत में जो सीमेंट का प्रोडक्शन है, हमारा दो दिन पहले चंद्रपुर जाना भी हुआ, चंद्रपुर में इस देश के टॉप टेन कॉरपोरेट्स जो सीमेंट बनाते हैं उनकी इंडस्ट्री वहां पर चल रही है। चंद्रपुर का तापमान नागपुर से ज़्यादा रहता है। चंद्रपुर में एक बल्लारशाह पेपर मिल भी चल रही है। और हम जब चंद्रपुर गए थे तो हमारे जहन में कुछ पुरानी अपनी ही रिपोर्ट्स याद आने लगी। 91 92 में हमने एक रिपोर्ट फाइल की थी लोकमत समाचार में कि बल्लारशाह पेपर मिल को एक पेड़ काटने की एवज में तीन पैसे लिए जाते हैं, तीन पैसे में एक पेड़ मिलता है, और वहाँ का आदिवासी किसी पेड़ के एक डंडी को काट ले तो उसको चालान के तौर पर पचास रुपए देने पड़ते हैं। ये हम आपसे 91 का जिक्र कर रहे हैं। उसके बाद की स्थिति कैसे बदल गई वो अलग स्थिति है। आज की तारीख में हालांकि बल्लारशाह पेपर मिल की भी स्थिति अच्छी नहीं है और उसकी वजह बड़ी साफ है। हमारे पॉलिटिशियंस के पास कोई विज़न नहीं है कि आने वाले वक्त का भारत कैसा हो। कोई पॉलिटिशियन के पास विज़न नहीं है आने वाले वक्त का नागपुर कैसा हो। हमने यहाँ की सरकार सत्ता से सवाल किया था, जो आप बना रहे हैं नागपुर में आप क्या देख रहे हैं? उन्होंने कहा 2050 देख रहे हैं।
हमने कहा 2050 तक लोग बचेंगे, लेकिन वो उस पीरियड को देख रहे हैं। लेकिन इस पीरियड में जो डेवलपमेंट वर्ल्ड बैंक कहता है, जो development international monetary fund IMF कहती है, उसकी जो रिपोर्ट्स कहती है, उस रिपोर्ट में आपके पास कोई दूसरा विजन ही नहीं है कि आप विकास को उस इंडस्ट्री और उस कॉरपोरेट से जोड़ दें जो कि आपके हित के लिए नहीं है, बल्कि उसको अपना एक मुनाफा चाहिए और उस मुनाफे के पैरेलल में स्टेट की इकोनॉमी डेवलप होगी। मोदी गवर्नमेंट ने कहा हम तीन ट्रिलियन से पाँच ट्रिलियन पहुँच जाएँगे 2022 तक, वो टारगेट लेकर चले। कुछ दिनों के बाद पिछले हफ्ते उत्तर प्रदेश में तमाम कॉरपोरेट्स आए थे, तो योगी जी ने कहा मोदी जी के पाँच ट्रिलियन में हमारा भी योगदान होगा, हम भी एक ट्रिलियन देंगे, उत्तर प्रदेश ने कहा। कल हमें पता चला महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री ने भी कह दिया महाराष्ट्र का भी एक ट्रिलियन का योगदान होगा। तो हम ये जोड़ने लगे कि इस एवज में तो पाँच ट्रिलियन कम है, तो दस पंद्रह ट्रिलियन हो जाएगी भारत की इकोनॉमी। इसका एक मतलब यह है कि आप कुछ भी कह लीजिए, आप कुछ भी कह सकते हैं, आपको आज़ादी है, लेकिन आपको परेशानी है तो आप अपनी परेशानी को मत कहिए, उसकी आज़ादी आपको नहीं है। और उसके ठीक पैरेलल में मीडिया को भी आज़ादी नहीं दी जा रही है कि वह उन रिपोर्ट्स को फाइल करे, यह उसके पैरेलल की स्थिति है। हम मीडिया की क्यों बात करें, संसद के भीतर यह आज़ादी नहीं है कि पार्लियामेंट्री उन बातों का जिक्र करे। इसके लिए आपको बहुत मेहनत करने की जरूरत नहीं है, मौका मिले तो देख लिया कीजिए, चूंकि लाइव टेलीकास्ट होता है। एक घटना का जिक्र हमको लगता है यहाँ कर देना चाहिए। हम खाली आपको स्तर बताना चाहते हैं, हमारी पॉलिटिक्स का असर स्तर क्या हो गया है, उसके बाद आप सोचना शुरू कीजिएगा कि अब हमें क्या करना है। क्वेश्चन आवर में यह सवाल उठा, अडानी को छह एयरपोर्ट्स क्यों दिए जा रहे हैं, प्राइवेट सेक्टर को क्यों दिया जा रहा है? एविएशन मिनिस्टर खड़े हुए, ये पिछले हफ्ते की बात है। एविएशन मिनिस्टर ने कहा कि पहले भी दिया जा चुका है, हम कोई पहले नहीं है, इससे पहले कांग्रेस की सरकार थी उसने भी दिया था, और सबसे पहला एयरपोर्ट तो प्राइवेट सेक्टर को केरल में ही दिया गया था। यहाँ कोई वामपंथी मित्र हो तो बताएं केरल में दिया गया था कि नहीं, लेकिन वामपंथियों की तादाद तो अब देश में कम हो गई है जो पार्लियामेंट तक पहुंच पाए, और संयोग से उस समय कोई था नहीं तो सब। लेकिन वो लगभग 15 से 17 या 20 मिनट तक उन्होंने बताया कि प्राइवेट सेक्टर को हम दे रहे हैं तो आप लोगों ने पहले दिया था तो आपका विरोध करना जायज़ नहीं है। गुलाम नबी आज़ाद खड़े हुए हैं। गुलाम नबी आज़ाद ने कहा, मंत्री महोदय मैं ही एविएशन मिनिस्टर था उस समय, और जो आप कह रहे हैं दरअसल वो एयरपोर्ट नहीं था, वो ग्रीनफील्ड था। और ग्रीनफील्ड का मतलब ये होता है कि वहाँ पे जो कॉरपोरेट्स होते हैं वो अपने जहाज़ को उतारना चाहते हैं, सरकार से इजाज़त चाहिए, चूँकि हवा में उड़ते हैं तो एक सुरक्षा की दृष्टि से, और वो जुड़ते हैं चूँकि उस समय जो एयरपोर्ट का नज़दीक होता है उससे जुड़ते हैं, उसकी इजाज़त उन्हें चाहिए। वहाँ पर कोई पब्लिक के लिए हवाई जहाज़ उड़ना बैठना नहीं था, वो सिर्फ अपने निजी, जिसका, जिसकी संख्या देश में 200 के लगभग है और महाराष्ट्र में भी है, बल्लारशाह में भी है, वहाँ भी आप जहाज़ उतार सकते हैं। लगभग तीन से चार मिनट गुलाम नबी आज़ाद ने फैक्ट्स बताए। अब मंत्री महोदय क्या करेंगे? बोले मेरा कहने का मतलब वो नहीं था जो है, लेकिन आप थोड़ा समझिए कि पीपीपी मॉडल अगर काम नहीं करेगा और प्राइवेट पूंजी नहीं आएगी तो हम कैसे करेंगे। बात हो रही थी एयरपोर्ट का प्राइवेटाइजेशन हो या ना हो। 20 से 25 मिनट इसी पे बहस हुई, जिसका अंत ये था कि मंत्री महोदय कुछ नहीं जानते हैं। और बाद में जानकारी मिली जो हमें गुलाम नबी आज़ाद साहब ने कहा कि यार वो कह रहे थे कि उसको हटवा दें तो हम लोग क्या बोल दें कि हटवा दीजिए, माने आने वाली पीढ़ी ना पड़े कि ऐसे भी एक मंत्री थे। तो हमने कहा कि हटा दीजिए। तो अब आप इस स्तर पे पॉलिटिशियन से लड़ाई लड़ रहे हैं कि पार्लियामेंट के भीतर का हिस्सा हमने बताया, हमें नहीं पता है चूँकि महाराष्ट्र विधानसभा हम नहीं देख पाते हैं या वो लाइव टेलीकास्ट उस रूप में नहीं होता है कि दिल्ली में दिखाई दे, वहाँ किस स्तर पे बहस होती है ये आप लोग ज़्यादा बेहतर जाने। बहरहाल डेवलपमेंट का ये प्रोसेस जो है इसका असर क्या है थोड़ा समझने की कोशिश कीजिए। सरकार के पास एक ही विजन है, कॉरपोरेट और इंडस्ट्री से पैसा आएगा, कॉरपोरेट और इंडस्ट्री से ही पैसा आएगा। ये दूसरी लाइन है। कॉरपोरेट और इंडस्ट्री के लिए हमको बिजनेस ईजिंग माहौल को बनाना है, पॉलिसी वैसे ही बनेगी। मौजूदा सरकार सेलेक्टिव हो गई है, अलग बात है, कांग्रेस के दौर में सेलेक्टिव नहीं थे, लेकिन प्रो कॉरपोरेट कांग्रेस थी। और एक अंतर दिमाग में रखिएगा, मोदी गवर्नमेंट का कांग्रेसीकरण हो गया है कॉरपोरेटाइजेशन की फिलॉसफी को अपनाते हुए। जो बात कांग्रेस पीवी नरसिम्हा राव के बाद से करती रही वो मोदी गवर्नमेंट अपना चुकी है। और उस समय से जो लेफ्ट जिन मुद्दों को उठाता था, किसान मजदूर का जिक्र करता था, अब उसे राहुल गांधी ने आत्मसात कर लिया है। लेफ्ट गायब हो गया है, कांग्रेस मॉरल पॉलिटिक्स पे आ गई है जहां पर वो किसान मजदूर की बात करेगी। कल तक स्वदेशी आरएसएस जिस बात का जिक्र करते थे, दत्तोपंत ठेंगड़ी सड़क पे घूमते थे, अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार को चिताते थे और अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार को अपना फाइनेंस मिनिस्टर बदलना पड़ा था, यशवंत सिन्हा जो कि ब्लू आइड आई बॉय हुआ करते थे, उनको बदल दिया गया था क्योंकि हम उस मीटिंग में थे जिस मीटिंग में खुले तौर पर विरोध किया था दत्तोपंत ठेंगड़ी ने, इस शख्स को हटाइए, ये एफडीआई को बढ़ावा दे रहा है, ये प्राइवेटाइजेशन को बढ़ावा दे रहा है, ये स्वदेशी के खिलाफ है।
स्थितियाँ बदल गई। आज आरएसएस के किसी व्यक्ति से पूछिएगा, वो एफडीआई पर चुप हो जाएगा, प्राइवेटाइजेशन पे चुप हो जाएगा। स्थिति बदल गई है, सिर्फ जरा इसको खाली समझना है। हम इसमें किसी पॉलिटिकल पार्टी को अभी नहीं लाना चाह रहे हैं कि आप किसको हिस्से में क्या लाएँगे, लेकिन एक चेंज आया है। ये चेंज आने वाले वक्त में कांग्रेस को कितना फायदा पहुंचाएगा, बीजेपी को कितना घाटा पहुँचाने वाला है, ये एक अगला एनालिसिस है। भारत दुनिया के उन देशों में है जहाँ पर चीन के बाद सबसे ज्यादा सीमेंट का प्रोडक्शन होता है और सीमेंट को वर्ल्ड वाइड सबसे घातक माना जाता है पूरी दुनिया में, अफ्रीका में भी, जहाँ जो सबसे पिछड़े इलाके, जिन इलाकों में नमीबिया तक में माना जाता है कि बहुत डेंजरस है सीमेंट, आपको सीमेंट की सड़क दी जा रही है। चीन नंबर एक पर है। चीन में लगभग 24 lakh million metric ton production होता है ईयरली सीमेंट प्रोडक्शन, और ये आंकड़ा लास्ट 2017 का है। भारत में दो लाख सत्तर हजार होता है और भारत के बाद अगला नंबर अमेरिका का आता है। भारत में होता है दो लाख सत्तर हजार मिलियन मीट्रिक टन, जो कि लगभग इसमें आपको 15 से 20 परसेंट और जोड़ना होगा, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर पे जो इस दौर में 2017 के बाद काम शुरू हुआ है, जिसको नागपुर के ही मंत्री हैं गडकरी जी, और केंद्र में प्राइम मिनिस्टर हैं मोदी जी, जिनके पास कोई विज़न नहीं था कि इंफ्रास्ट्रक्चर में अगर पैसा नहीं लगाएँगे और वहाँ से पैसा नहीं बनाएँगे तो डेवलपमेंट हम किसको कहेंगे, ये उनके पास समझ नहीं है। हम लोग के पास समझ होनी चाहिए जो जनता है। भारत में दो लाख सत्तर हजार मिलियन मीट्रिक टन सीमेंट होता है। अमेरिका में रोका जा रहा है 2017 में छियासी हजार तीन सौ मीट्रिक टन होता था, यानी भारत से तीन गुना कम था। और अमेरिका लगातार इस दिशा में जा रहा है जहां उसने टारगेट लिया है कि एवरी ईयर हम तीन से पाँच परसेंट सीमेंट का प्रोडक्शन कम करेंगे, क्योंकि ये सबसे डेंजरस माना जाता है। हमें सीमेंट की सड़क चाहिए। रूस में और कम है, ब्राज़ील में और कम है, जापान में और कम है, और दुनिया के अगर बाकी लगभग सवा सौ देशों की गिनती आप करेंगे, जिन सवा सौ देशों की इकोनॉमी भारत से अच्छी है, ट्रिलियन की तादाद से नहीं हम कर रहे हैं, इकोनॉमी को हमेशा आकलन जो होता है पर कैपिटा इनकम से होता है, क्योंकि एक व्यक्ति के पास अगर खरबों की संपत्ति और दूसरा व्यक्ति दो जून की रोटी के लिए मर रहा है, तो ऐसा नहीं हो सकता है कि दोनों को जोड़ के हम ये कह दें कि अरे उस वो भी तो करोड़पति है, ऐसा संभव नहीं है। और भारत में लगभग अस्सी फीसदी आज भी दो जून की रोटी के लिए तड़प रहे हैं। और ये भी आपको जानना चाहिए कि नागपुर जैसे शहर में जहाँ की जनसंख्या 28 लाख है, नागपुर शहर का हम जिक्र कर रहे हैं, इस 28 लाख में से लगभग साढ़े आठ लाख लोग ऐसे हैं जो अभी भी न्यूनतम की लड़ाई लड़ रहे हैं, यानी वन थर्ड नागपुर अभी भी न्यूनतम की लड़ाई लड़ता है। उन गाड़ियों को मत दीजिए, उन अट्टालिकाओं को मत देखिए, उनकी रईसी को मत देखिए, उनके प्रोसेस को मत देखिए, स्थिति को समझिए। हम लोग हर तीसरा व्यक्ति अभी भी नागपुर का अच्छा नहीं है और देश के भीतर की स्थिति और नाजुक है। ये एक स्थिति है। और हम लोग जाहिर है अब ये भारत सरकार ने भी आंकड़ा जारी कर दिया है कि लगभग 2027 में ही भारत जो है चीन को पार कर जाएगा, प्रोडक्शन में नहीं, जनसंख्या में। अब यहाँ से एक दूसरी शुरू होती है कि डेवलपमेंट का मतलब माना क्या जाए। हमारे डेवलपमेंट के रेंज में हॉस्पिटल्स नहीं है, हमारे डेवलपमेंट के रेंज में एजुकेशन नहीं है। दुनिया में सबसे कम खर्च करने की स्थिति में भारत ही वो एकमात्र देश है जो सबसे कम हेल्थ सर्विस पर काम करता है। एक आंकड़ा और आपको बताते हैं, आंकड़ा आजकल बड़ा पावरफुल हो गया है, वर्ल्ड वाइड है। मतलब ओबामा के इलेक्शन के समय ही अमेरिका समझ गया था कि डाटा का मतलब क्या होता है। ट्रंप के इलेक्शन में इसका बहुत इस्तेमाल हुआ और इसके लिए पीठ ठोकनी चाहिए नरेंद्र मोदी की भी कि उन्होंने भी डाटा का मतलब समझा और डाटा के ज़रिए उन्होंने आपके मेंटल एस्पेक्ट में क्या पड़ रहा है ये समझने की कोशिश की, और कांग्रेस इसे आज भी नहीं समझ पा रही है। किसको कैसे काउंटर करना है उसको भूल जाइए। हम आपको आंकड़ा एक बतला देते हैं। एक तो सामान्य तौर पे हम जहाँ जाते हैं, चाहे मंत्री के यहाँ जाएं या संतरी के यहाँ जाएं, मोदी जी से तो ताल्लुक नहीं हुआ है उस रूप में, प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद, प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले बहुत बार हुआ है, लेकिन मनमोहन सिंह से हुआ है। और मनमोहन सिंह के यहाँ भी गए थे तो डायरेक्टर्स हमारे सामने इसी तरीके से बोतल ला के रखी थी उन्होंने, और हमने कहा था गिलास में पानी लाइए, बोतल बंद कीजिए। उन्हें उस समय समझ नहीं आया क्यों ऐसा हो रहा है। बाद में सोनिया गांधी को समझ में आया अलग अलग मार्फतों से, क्योंकि उन्होंने जो कमेटी बनाई हुई थी उस कमेटी के लोगों से हमारा संवाद लगातार होता था। इस देश में सबसे ज़्यादा प्रॉफिट का बिजनेस वो है जो दुनिया में आपके राइट्स के हिस्से में आता है कि आपको ये मिलना ही चाहिए। आप कल्पना कीजिए, ये जो बोतल बंद पानी हमारे टेबल पे रखा हुआ है, ये बोतल बंद पानी का बिजनेस पाँच हजार चार सौ अड़तीस मिलियन डॉलर का है हर साल का बजट। इसका मतलब ये हुआ, आप पिए या ना पिए, हर दिन आप एक रुपए का बोतल बंद पानी इस देश के 130 करोड़ लोग पीते हैं। ये मुनाफे का रेंज होता है जो आपकी ज़िंदगी से जुड़ा हुआ है, आपको समझना है, लेकिन आप नहीं समझेंगे। और अब नई सरकार इसकी व्यवस्था कर रही है कि ये जो पानी बनाने वाली कंपनियां हैं, इसके भी कुछ लिमिटेड प्लेयर्स ही रहें, ज़्यादा प्लेयर्स नहीं रहें। ठीक वैसे ही जैसे कम्युनिकेशन में एक ही प्लेयर रहे, जिसके ब्रांड एम्बेसडर खुद प्राइम मिनिस्टर बन गए। अजीबो गरीब है ये। अच्छा, हमने पता लगाया था कि क्या प्रधानमंत्री की तस्वीर हम अपने प्रोडक्ट को बेचने के लिए लगा सकते हैं, और जवाब मिलते मिलते हमें बोला नहीं लगा सकते हैं, लेकिन अगर लगाइएगा तो पाँच सौ रुपये फाइन देने होंगे। आप कल्पना कर रहे हैं कि पाँच सौ रुपये में प्राइम मिनिस्टर अवेलेबल हैं आपके ब्रांड एम्बेसडर के लिए? संवैधानिक पद पर बैठे हैं महाराज, आसान नहीं है ये बात। लेकिन बहरहाल हमारी जो टारगेट स्थिति है हमारे देश के प्रधानमंत्री आज से नहीं, इंदिरा गांधी के समय से, यूनाइटेड नेशंस में भारत का एक महत्व है, जी ट्वेंटी में महत्व है, गैट में महत्व है, गुटनिरपेक्ष आंदोलन तो मान लीजिए खत्म हो गया, सार्क को भी खत्म कर दिया गया। दुनिया के जितने भी बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन सारे ऑर्गेनाइजेशंस में मौजूदा वक्त की सत्ता जब बनी, जब प्राइम मिनिस्टर मोदी आए, तो उन्होंने एक ही मुद्दा उठाया हर जगह, ब्लैक मनी का। इससे इनकार बिल्कुल नहीं किया जा सकता है। ब्लैक मनी का मुद्दा उन्होंने उठाया है। ये अलग बात है, ये अलग बात बाद में बताते हैं। लेकिन इन सारे देश जो हैं, जो डेवलप स्टेट्स हैं, जिनका, जिनमें भारत जाता है और गौरवान्वित महसूस होता है और हाथों में हाथ डाल के फ़ोटो खिंचाई जाती है और एक लगता है कि ह्यूमन शील्ड बनाई जा रही है, उन देशों की जो प्राथमिकता है वो पानी और हवा ही है, और हमारे यहाँ पानी और हवा प्राथमिकता नहीं है। एक हिस्सा ये हो गया। दूसरा हिस्सा, ये सब इकोनॉमी से जुड़ा हुआ है और सब इकोनॉमी को हम लोग आखिर में पानी से जोड़ेंगे। दूसरी तरफ जो ब्लैक मनी का मुद्दा उठाया जाता है, जिस समय मनमोहन सिंह की सरकार थी और पार्लियामेंट के बीच में जो डिस्कशंस होते थे ब्लैक मनी के, उन डिस्कशंस को उठा के जब सुनिएगा तो आपको जानकर हैरत होगी, पहली लिस्ट मनमोहन सिंह को प्राइम मिनिस्टर के तौर पर यूबीएस बैंक ने दी थी, जो स्विट्जरलैंड का बैंक है, सेंट्रल बैंक है, उसकी तरफ से आई थी लिस्ट। साढ़े सात सौ लोगों की लिस्ट थी जिन्होंने ब्लैक मनी बैंक में जमा कर रखी थी। अरुण जेटली, अनुराग ठाकुर, लाल कृष्ण आडवाणी, ये तीन लोग पार्लियामेंट में बोल रहे थे और 2008 से आखिरी बहस 2012 तक हुई। ये तीनों बोलते रहे कि आखिर आप नाम छुपाते क्यों हैं, नाम बताने में क्या जाता है। और हम लोग भी तालियां पीटते थे और स्टोरी फाइल करते थे। वाकई नाम बताने में क्या जाता है, नाम आपके पास आए हैं, जो करप्ट है उसके नाम बताइए, इसमें क्या जाता है। उसके बाद एक के बाद एक पेपर्स आने शुरू हुए, विकीलीक्स भी आया, पनामा पेपर्स भी आए।
लगभग नौ देशों से, नौ तरीकों से अलग-अलग भारतीयों के नाम आए। मोदी सरकार आ गई। 2014 अक्टूबर का महीना, सत्ता आ चुकी है, ब्लैक मनी पे डिस्कशन। खड़े होते हैं अनुराग ठाकुर, गर्व के साथ खड़े होते हैं और कहते हैं कि हम ही वो हैं जिन्होंने पहले ही, पहले दिन जो कैबिनेट की बैठक हुई थी उस पर ब्लैक मनी पे एसआईटी बनाई थी। जाहिर है बनाई थी, कोई इनकार नहीं है। 27 मई, और जहां तक हमें याद है उस दिन गडकरी जी का भी जन्मदिन था, बाद में वो बधाई उनको दी गई थी, 27 या 28 यही डेट है शायद उनका भी, और पहली कैबिनेट बैठक हुई थी 2014 में, एसआईटी बनी थी ब्लैक मनी पे, बिल्कुल इनकार नहीं है। और हम लोग उस कैबिनेट मीटिंग को कवर कर रहे थे, बाहर निकल के रविशंकर प्रसाद ने बोला था, अच्छी बात है। लेकिन 2014 2016 इसी दो साल में आखिरी बार ब्लैक मनी पे सरकार बोलने को तैयार हुई, और दोनों बार उसमें भी, उस समय भी वो खड़े हुए अनुराग ठाकुर, जिन्होंने पीठ थपथपाई लाल कृष्ण आडवाणी की कि वो ना होते तो ब्लैक मनी मुद्दा इस देश में नहीं बन पाता, सड़क पे आंदोलन कर रहे थे। लेकिन हम नाम नहीं बताएंगे, क्योंकि नाम अगर बता देंगे तो उन, वो बैंक वाले फिर वो खुफिया जानकारी नहीं हमें दे पाएंगे। और उसके बाद उन्होंने बताना शुरू किया डबल टैक्सेशन से लेकर सारी चीज़ों को कि हम इसे क्यों नहीं बताएंगे। अब आप वापस लौट जाइए 2012 में, सेम चीज Pranab Mukherjee as a finance minister कह रहे हैं, बिल्कुल वही सब बात हम क्यों नहीं बताएंगे, लेकिन बीजेपी नहीं मान रहा है। इसीलिए हम लोग को लगता है बीजेपी विपक्ष की बेस्ट पार्टी है, और इसीलिए हम लोग मानते रहे कि कांग्रेस शायद सत्ता वाली ही पार्टी है, लेकिन मोदी ने सबको धराशायी कर दिया। ना बीजेपी है ना कांग्रेस है, मोदी है। ये क्यों है इस पर भी आते हैं। अब सवाल ये है वो कौन-कौन से लोग हैं, फिर आपको लौटना होगा उन्नीस सौ तिरानवे की वोरा कमेटी की रिपोर्ट, जिसमें इस देश के भीतर पॉलिटिकल इंडस्ट्रीज माफिया का जिक्र है, और उस रिपोर्ट के कुछ हिस्से वोरा साहब जम्मू कश्मीर के मलिक साहब से पहले राज्यपाल थे, और संयोग ऐसा है कि राज्यपाल के जो सेक्रेटरी थे वो हमारे मित्र थे, तो हम लोग का संवाद गाहे बगाहे ऑफ the record ऐसे ही होता था, जाते थे श्रीनगर तो मिलते थे। तो अक्सर वोरा साहब कहते थे, यार वो रिपोर्ट सामने आ जाती तो तह या तो इंडिया सुधर जाता या तहस नहस हो जाता। बोले साहब ऐसा क्या है, रिपोर्ट का बहुत कम हिस्सा बाहर आया है वोरा कमेटी का रिपोर्ट, लेकिन उस रिपोर्ट के इंडिकेशन ये है कि जो ब्लैक मनी है उन्हीं इंडस्ट्रियलिस्टों की सबसे ज़्यादा है जो इस देश को चला रहे हैं और जो इस देश में पॉलिटिकल पार्टीज को फंडिंग करते हैं। अब आप जोड़ना शुरू कीजिए, आप कहाँ पर हैं, आपकी हैसियत क्या है। और नेता भी कुछ नहीं है। देखिए, नेता के सामने मुश्किल क्या होती है, जीत गया, पैसा लगा होगा, पैसा चुकाना भी है, कहाँ से चुकाएँगे, कुछ कमाना भी है, कहाँ से कमाएँगे। उसका विजन पाँच साल के लिए रहता है। इसीलिए इस देश में स्टेट्समैन कोई पैदा नहीं होता और बहुत कम हो पाते हैं, एक दो नाम आने के बाद चीजें ठहर जाती हैं। लेकिन अच्छी और अच्छी चीज क्या हुई है जरा ये समझिए। हम इसलिए कहते हैं कि कांग्रेस के पास इस वक्त गोल्डन चांस है, उसकी वजह है इससे पहले की सरकारों में समदर्शी दृष्टिकोण था, चाहे वो वीपी सिंह की सरकार हो, चंद्रशेखर की सरकार हो, मोरारजी देसाई की सरकार हो, देवगौड़ा की सरकार हो, गुजराल की सरकार हो, अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार हो, मनमोहन सिंह की सरकार हो, एक समदर्शी भाव था। समदर्शी भाव ये था कि आखिर हम लोग की क्लास तो एक ही है, तो सब लोग करो ना, क्या काम है आपका, हम कर देंगे। अच्छा आपको पैसा नहीं मिल रहा, मिल जाए, ये स्थिति चलती थी। नोटबंदी के बाद हिंदुस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज जो विपक्ष में थी, पैसा सबका गायब हो गया। कांग्रेस के भीतर यह पहली बार सवाल उठा कि अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप सड़क पर संघर्ष कर पाएँगे क्या? यह सवाल कांग्रेस के प्रेसिडेंट से हमारा सीधा था और सीधी गुफ्तगू हो रही थी, बहुत सीधा सवाल। बोला वाकई अच्छी बात हुई है, अब हम देखेंगे कौन संघर्ष कर सकता है। एसी कमरे में बैठकर और खाते पीते होते हुए कि कांग्रेस सत्ता में आ जाएगी, कांग्रेस सत्ता में नहीं आएगी। राहुल गांधी मॉरल पॉलिटिक्स की तरफ चले गए हैं, ये थोड़ा सबको समझना चाहिए। कांग्रेसी अभी भी इस बात को समझ नहीं पा रहे हैं। कांग्रेसियों को अभी भी लगता है कि राहुल गांधी एक पार्टी के प्रेसिडेंट हैं। जी नहीं, राहुल गांधी जिस डिजाइन में काम कर रहे थे वो इलेक्शन पीरियड में ही अगर समझने के उनको आप पप्पू कह लीजिए, आए बाएँ सोए जो कहना है कह लीजिए, लेकिन राहुल गांधी वाकई सोने का चम्मच लेकर पैदा हुए हैं, इससे भी इनकार मत कीजिए। लेकिन वो संघर्ष अगर कर रहे हैं तो हमारे यहाँ के जो कांग्रेसी पॉलिटिशियंस थे या हम समाजवादी, हम अखिलेश यादव को कहते थे कि आप लोग जो हैं इस पॉलिटिक्स से आप लोगों ने पैसा कमाया है और अब आपको लगता है कि अच्छा ये जब थक जाएँगे तो फिर हम आ जाएँगे। भ्रम टूट गया, ये भ्रम और टूटेगा। जब तक आपके पास देश कैसा हो इसका विजन नहीं होगा, जब तक आप इस देश के लोगों को महत्ता नहीं देंगे, अपने अहंकार को खत्म नहीं करेंगे, आपके सरोकार लोगों से नहीं होंगे, लोगों की जरूरतों के साथ आप नहीं जुड़ेंगे, यकीन जानिए जीत नहीं पाएँगे। जीत इसलिए नहीं पाएँगे कि जो नॉर्म्स हैं डेमोक्रेसी के, उस नॉर्म्स को तो मौजूदा वक्त ने खत्म कर दिया। अब आप कर लो क्या करोगे? आप इलेक्शन कमीशन बोलते हो मेरी जेब में है, करो क्या करोगे? आपको सुप्रीम कोर्ट से चाहिए, मेरे पक्ष में फैसला देगा, आप करो क्या करोगे? आप लड़ते रहिए।
आप अब भी उस दिशा में देखना चाहते हो जो दशा, दिशा आपके लिए है ही नहीं अब। बिल्कुल नई फ़ील्ड बना दी गई और नई फ़ील्ड में नई पॉलिटिक्स कर रहे हैं, पुराने बीजेपी वाले भी इसे नहीं समझ पाए। इसीलिए बीजेपी के नेताओं के भीतर जो सत्ता में बैठे हैं, उनमें भी नैतिक बल नहीं है कि वो उन इश्यूज़ को उठाएँ। और नोटबंदी इसलिए हमें लगता है सबसे महत्वपूर्ण है कि पॉलिटिकल इकोनॉमी झटके में उस सत्ता में सिमट गई, जिस सत्ता में अमित शाह और मोदी हैं। क्या दिक्कत है आपको? अमित शाह ने कोऑपरेटिव बैंक से कितने कमाए, ये बात सामने आई। अब अगर कांग्रेसी ये सोचता है या कोई भी विपक्ष का आदमी सोचता है कि हम ये बता दें, अरे देखिए बीजेपी का वो अध्यक्ष है, उसने तो इतना पैसा नोटबंदी से बनाया। अरे जनाब वो खुल के बोल रहा है बनाया है। अरे साहब वो तो तड़ीपार है। अरे साहब वो खुलकर बोल रहे हैं हम तड़ीपार थे। आप कहेंगे फला फला चार्ज थे। अरे जनाब वो खुद कर बोलता है। यहाँ पर आप क्या करोगे बताओ हमें? आपके पास कौन सा विजन है साहब? आपके पास विजन नहीं है इस देश में जुड़ने का। आप बार बार उस तत्कालिक परिस्थिति को पकड़ना चाहते हो जो तत्कालिक परिस्थिति से लाभ मुनाफा कल तक मिलता था। अब तो गेम के नियम बदल गए हैं, तो आप कैसे बदलोगे? बहरहाल एक हिस्सा तो तय हो गया कि कौन देता है डोनेशन, पॉलिटिक्स कौन चला रहा है। अब उस कॉरपोरेट में भी चूज एंड थ्रो की स्थिति जब आ गई तो राहुल बजाज को कहना पड़ा, ना डिमांड है ना पैसा है, विकास आसमान से आएगा। राहुल बजाज ने पहले क्यों नहीं सोचा था जब वो पैसा दे रहे थे? जिस वक्त वो अरविंद केजरीवाल को पैसा दे रहे थे, वो क्यों नहीं समझ पाए थे कि ये अरविंद केजरीवाल आने वाले वक्त में शरद पवार के साथ बैठेगा, जिस शरद पवार को इसने करप्ट बताया है? क्यों नहीं समझा था? पॉलिटिक्स के नियम कायदे जिस रूप में चलते हैं उसको आपको बदलना होगा, और ये काम पॉलिटिशियंस नहीं करेंगे। सवाल जवाब करेंगे, चिंता मत कीजिए, खुलकर की जाएगी बातचीत। जिनका कोई सवाल होगा उसका भी जवाब दिया जाएगा, जिसका जो सवाल है। पहले समझ लीजिए, पहले आप लोग किस देश के हिस्से हैं, आप नागरिक हैं भी या नहीं हैं ये भी समझ लीजिए, क्योंकि नागरिक नहीं होने का जिक्र हमने उन्नाव केस से जोड़ा। वो नागरिक होकर भी नागरिक नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट उसके लिए वर्क नहीं कर रही थी, उसके लिए हाई कोर्ट वर्क नहीं कर रहा था, उसके लिए मुख्यमंत्री निवास काम नहीं कर रहा था, उसके लिए उसका थाना काम नहीं कर रहा था, उसके लिए वहां के डीजी काम नहीं कर रहे थे, तो वो नागरिक कैसे हो गया? और नागरिक, और दूसरी तरफ वो पॉलिटिशियन है, जो पॉलिटिशियन पहले भी था अब भी है, जेल में वही सुविधा पहले भी थी अब भी है, मर्डर एक के बाद एक हो रहे हैं, अब तब भी कर रहा था अब भी है। क्या मजाक बना रखा है आपने? और एक मोबाइल हमारे हाथ में है जिसमें हम ट्वीट करके खुश हो जाते हैं, हर कोई ट्वीट ही कर रहा है, क्या कीजिएगा। बहरहाल एक चीज और थोड़ी समझ लीजिए कि हम लोग जिस स्थिति में आ गए हैं उस स्थिति में किस तरीके से डिक्लाइन हुआ है। एक चीज तो आपको जाननी चाहिए, जब भारत आज़ाद हुआ था उस समय जो जनसंख्या थी हमारी, हर व्यक्ति के हिस्से में 5117 क्यूबिक मीटर पानी आता था।
2011 के सेंसस में बात सामने आई, 5177 क्यूबिक मीटर से घटकर हर हिस्से में पानी अब 1545 आ गया है। और आज जब 2019 में हम आपसे बात कर रहे हैं तो गवर्नमेंट का आंकड़ा बताता है कि ये लगभग 1340 क्यूबिक मीटर पर आ गया है। इसका मतलब ये है कि 70 से 72 परसेंट डिक्लाइन हुआ है वाटर आपके हिस्से का। और दूसरी तरफ हमारी पॉपुलेशन जो है उस रूप में नहीं बढ़ी है। पॉपुलेशन की तादाद जो है उस समय लगभग 31 लाख था, उसको जोड़िएगा तो ये लगभग पाँच गुने की स्थिति में आती है। पानी ज़्यादा तेजी से कम हो रहा है, एक स्थिति है। दूसरी स्थिति, पानी नागपुर में हो रहा है और मुंबई में भी पानी हुआ। और मुंबई में जिस समय पानी पानी था उस समय मुंबई के मेयर ने अच्छी बात कह दी कि देखिए ना, पूरा मुंबई पानी पानी है और हम लोग के घरों में पीने का पानी ही नहीं है। पूरे सिस्टम को उजागर उसने एक लाइन में कर दिया। बहरहाल, भारत को सालाना 3000 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी चाहिए होता है। जो बारिश होती है भारत में एवरी ईयर वो 4000 बिलियन क्यूबिक मीटर होती है। यानी जितना पानी हर साल भारत को चाहिए उससे 1000 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी ज्यादा हो रहा है। लेकिन हमारे पास कोई सिस्टम ऐसा नहीं है जिस सिस्टम की एवज में हम उस पानी को बचा सकें, उस पानी को अपने लिए खड़ा कर सकें। और इस स्थिति में जब आप आइएगा तो और हम लोग आगे बढ़ गए हैं। अब हम लोग भारत दुनिया का दूसरा नंबर पे देश है जो न्यूक्लियर रिएक्टर जिसके अंडर कंस्ट्रक्शन है। भारत में सात न्यूक्लियर रिएक्टर अंडर कंस्ट्रक्शन है, चाइना में सबसे ज़्यादा बारह है, और उसके बाद फिर बाकी देश आते हैं जो बहुत कम है। साउथ कोरिया है, रशिया है, यूएई है, बांग्लादेश, पाकिस्तान में दो दो न्यूक्लियर रिएक्टर। ये जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स है जिसके ज़रिए हम लोग बिजली पैदा करने की स्थिति में ला रहे हैं और सोच रहे हैं कि हम लोग अल्टरनेटिव दिशा में जा रहे हैं, जितना पैसा हम लोग न्यूक्लियर रिएक्टर पे खर्च कर रहे हैं, अगर उतना पैसा हम लोगों ने सौर ऊर्जा पर खर्च किया होता तो हम पानी से बिजली बनाने की स्थिति में जरूरत इस देश को पड़ती ही नहीं। पानी है नहीं, थर्मल पावर प्लांट काम करेगा। पूरी दुनिया में अब ऐसी स्थिति आ रही है कि पानी से बिजली तो मत बनाइए साहब, इसको तो छोड़ दीजिए, और पूरी दुनिया इस पे काम कर रही है। अमेरिका पेरिस समझौते से इसलिए भी बाहर हुआ था क्योंकि हालाँकि उसके पीछे दो पॉलिटिक्स भी बताई जाती है। एक तरफ एनवायरनमेंट का जो पूरा नेक्सस है उसकी मनी थी जिसको ट्रंप को दिया गया, और दूसरी स्थिति यह भी थी वो नहीं चाहता था कि न्यूक्लियर रिएक्टर अब दुनिया के किसी भी देश में हो क्योंकि उसकी दादागिरी अपने तौर पर बरकरार रहे। ये भी एक फैक्ट है।
ये सारी चीज़ धीरे धीरे पानी से ही जुड़ रही है। अब इसमें एक तीसरी स्थिति निकल कर आती है। तीसरी स्थिति यह है कि हमारे यहाँ जो नागपुर शहर को बीच में जोड़ देते हैं, आपको खराब लगेगा, यहाँ मेट्रो शुरू कर दी गई, यहाँ पर सीमेंट रोड आ गया है, जो भी आ गई है। लेकिन भारत दुनिया के उन देशों में है जहाँ पब्लिक ट्रांसपोर्ट सबसे कम है। आप खुश हैं, आपके पास गाड़ी है, पब्लिक ट्रांसपोर्ट की ज़रूरत नहीं है। और पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो बनाया जा रहा है, हमें नहीं पता है कि जो ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट जब ये तौर पे काम करने लगेगा मेट्रो, तो इसमें कितने लोग सफ़र करेंगे। और अभी तो मान लीजिए दिखावटी तौर पर आठ हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ रुपया इसका खर्च है जो मेट्रो है, उसके इंजन, उसकी जो डब्बे हैं वो चाइना से बनकर आ रहे हैं। ये पैसा है, सीमेंट रोड का पैसा है, लगभग 500 करोड़ रुपया सीमेंट रोड में खर्च हो रहा है, दो अलग अलग फेज में आठ हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ रुपया इसमें खर्च हो गया। नागपुर के लिए जो डेवलपमेंट आपके दिमाग में जो भी आ रहा है, हमने तो दो ही चीज़ का जिक्र किया, कुछ और भी जोड़ते चले जाइए, या पूरे विदर्भ को ले लीजिए। विदर्भ के भीतर सवाल हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि अलग विदर्भ का आंदोलन संयोग से नागपुर उसका हिस्सा था और यहीं से चीज़ें खड़ी हुई थी, और जिन लोगों ने खड़ा किया था वो महाराष्ट्र की सत्ता में है, तो वो अलग विदर्भ क्यों चाहेंगे, ये एक अलग सवाल है, वो नहीं चाहेंगे जब तक उनकी सत्ता है। लेकिन हम लोगों ने अपने तौर पर जब विदर्भ का अध्ययन किया तो आपको जान के हैरत होगी कि विदर्भ अपने आप में स्वावलंबी हो सकता है, जो वेस्टर्न महाराष्ट्र नहीं हो सकता है, जो मराठवाड़ा नहीं हो सकता है, वो विदर्भ हो सकता है अगर उसका अपना विजन काम करे तो। क्योंकि यहाँ के खनिज संसाधन और यहाँ का पूरा डेवलपमेंट प्रोसेस जो है, जो पैसा इंडस्ट्रियलिस्ट गढ़चिरौली, चंद्रपुर, इन जगहों पे जो इंडस्ट्री चल रही है, उससे जो मुनाफा ले जा रहे हैं। एक और इंटरेस्टिंग बात बताएं, सारे कॉर्पोरेट्स जो हैं सीएसआर पैसा रखते हैं। हम इसका भी अध्ययन कर रहे थे तो हमें लगा ये आपको बताना चाहिए, क्योंकि टॉप मोस्ट इंडस्ट्रियलिस्ट जो हैं मौजूदा वक्त में महाराष्ट्र में ही सब के सब खड़े हुए हैं। आपको जान के हैरत होगी कि सीएसआर का जो पैसा होता है उसमें जैसे रिलायंस है, ओएनजीसी लीजिए, इंडियन ऑयल लीजिए, ये लोग का सीआर सीएसआर के जो पैसे होते हैं, कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी उसको कहते हैं, उसके कुछ सामाजिक दायित्व भी तो होंगे। कोई सीएसआर का चवन्नी पैसा भी पानी और हवा पे खर्च करने को तैयार नहीं है, करना ही नहीं चाहता। और ऐसा नहीं है प्रपोजल नहीं गया है, प्रपोजल गया है। काम किस पे करते हैं? सैनिटेशन, एजुकेशन, गरीबी, भूखमरी, कुपोषण, आर्ट कल्चर, यानी जिसका असर हो भी रहा है या नहीं हो रहा है आप नहीं पकड़ पाएंगे। पानी तो बड़ा क्लियर कट है, पानी अगर आपने उपलब्ध करा दिया, साफ पानी मिलने लगा, पानी की उपलब्धता है, सीएसआर का बजट उस दिशा में नहीं जाता है। और अब एक नई चीज़ हम लोग के सामने आई है अध्ययन करने पर, सीएसआर का पूरा पैसा, पता नहीं कांग्रेस के लोगों को पता है या नहीं पता है, सीएसआर का पूरा पैसा अब आरएसएस अपने प्रकल्पों में खर्च कर रही है और आरएसएस उसके जरिए विस्तार कर रही है। यानी आरएसएस सरकार के लिए पॉलिटिकल तौर पे काम करने लगी है और अब उसके जो सामाजिक कार्य हैं उसके लिए जो पूंजी चाहिए वह पूंजी वही कॉरपोरेट दे रहा है जिस कॉरपोरेट की फिलॉसफी आरएसएस की फिलॉसफी से मैच नहीं करती है। उसकी पूंजी अपनी सत्ता हमारा विस्तार होगा, विस्तार करना है तो साथ खड़े हो जाइए, नहीं करना है तो मत खड़े होइए। ये इकोनॉमी मॉडल एक सामने नया आया है जिसका हम लोगों ने अध्ययन किया। इसकी आगे की स्थिति बनती है कि हम लोग जिस स्थिति में हैं, जो हम लोग डेवलपमेंट प्रोसेस में जब आते हैं तो हमारे यहाँ एक सवाल बेरोजगारी का भी जुड़ गया है। आ, आपके जहन में ये सवाल होगा कि अच्छा, पानी अगर वाकई हर नल से आने लगे जो सरकार ने कर दिया है, तब तो टैंकर वालों की नौकरी गई, टैंकर वालों का बिजनेस गया, टैंकर वालों का मुना-, अगर मान लीजिए सरकार ने ऐसा सोच ही लिया और खुदा ना खास्ता, हमको तो बार बार लगता है कि तीन मिनिस्टर जो हैं हिंदुस्तान में किसी काम के नहीं हैं। उसमें एक तो इरिगेशन मिनिस्टर होता है, एक एग्रीकल्चर मिनिस्टर होता है, एक फाइनेंस मिनिस्टर होता है। इस तीनों को आप इंद्र भगवान से जोड़ दीजिए, वो ना हो तो ये तीनों ध्वस्त है। वही सबसे बड़ा मंत्री है मौजूदा वक्त में। और नागपुर में पानी इतना पड़ रहा है इस बीच में, तो आप उसको अपने आप से जोड़ना पड़ेगा। इसकी स्थिति इसलिए बड़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि हमने काम क्या किया, जरा इसको समझने की कोशिश कीजिए। दुनिया भर में संकट रहा होगा पानी का, दुनिया भर में संकट सिंचाई की रही होगी, दुनिया भर में संकट किसानों के सामने रहा होगा, ऐसा नहीं है नहीं रहा होगा। भारत दुनिया का वो आखिरी देश है जिसने एग्रीकल्चर पर काम सबसे कम किया। स्वामीनाथन की रिपोर्ट पे मत जाइए, इस देश के पॉलिसी जो बजट और पहले प्लानिंग कमीशन और अब नीति आयोग, उनकी पॉलिसी को समझिए। एक हेक्टेयर में चीन जैसे देश में, बाकी देशों में तो बहुत ज्यादा उपजाया जाता है, चीन जैसे जैसे देश में एक हेक्टेयर में पांच दशमलव चार टन अनाज पैदा होता है, एक हेक्टेयर में। न्यूजीलैंड में बहुत ज्यादा है, दस टन अनाज पैदा होता है। हम इतने काबिल और हुनरमंद हैं कि हमारे यहाँ सिर्फ एक हेक्टेयर में तीन दशमलव एक टन होता है, क्योंकि हमने जमीन की ऊर्जा पे काम ही नहीं किया। और वही सब समझते हुए मौजूदा सरकार ने काम करना शुरू किया कि हम सॉइल टेस्ट करेंगे, हम मेडिकली इसकी जांच होगी। लेकिन उसका भी जब हम लोगों ने पता किया तो पता चला कि किसान जानते ही नहीं है सॉइल टेस्ट क्या होता है और उसकी पूर्ति किस रूप में ब्यूरोक्रेट्स कर रहे हैं, वो फिर एक अलग स्कैम है अपने आप में। और इसी ऐसी चीज़ों को जब आप सरकार को बताते हैं तो सरकार को गुस्सा आ जाता है कि आप सच क्यों बता रहे हो। आप बोल दो हाँ ऐसा हो रहा है, जैसे उन्होंने कहा था कि किसान की आय दुगनी हो गई, हमने कहा जनाब किसान से ही पूछ लेते हैं, उसने बोला नहीं हुई, सरकार को गुस्सा आ गया। तो इसका तो कोई अंत नहीं है और इसका हम लोग के पास कोई दूसरा उपाय भी नहीं है कि हम लोग किस दिशा में जाएं।
नागपुर में 91 में 500 से 2500 रुपए प्रति स्क्वायर फीट ज़मीन थी, जो सेंट्रल नागपुर का हिस्सा ढाई हज़ार रुपये थी, एयरपोर्ट के पास पाँच सौ रुपये मिलती थी। उसका जब हम लोग एनालिसिस कर रहे थे तो नागपुर में ज़मीन की कीमत मिनिमम जो आई कि आपको जो मिनिमम मिलेगा कहीं पर वो ढाई हज़ार के लगभग आ रहा है और मैक्सिमम जो है वो दस हज़ार पार कर चुका है। तो ज़मीन की कीमत जिक्र कर रहे थे वक्ता जो बता रहे थे चेन्नई की घटना का, यकीनन चेन्नई की भी यही स्थिति है, ज़मीन महँगी होती चली गई, किस तरह से चीज़ें बढ़ती चली गई वो फिर एक अलग किस्सा है। लेकिन सवाल ये नहीं है नागपुर का। अब आप सोचिए यमुना की ज़मीन पर जिस देश में श्री श्री जैसा व्यक्ति अपना कल्चरल प्रोग्राम करता है और उस कल्चरल प्रोग्राम में बैठा कौन है, तो प्राइम मिनिस्टर भी बैठा है और दिल्ली का मुख्यमंत्री भी बैठा है, और दोनों नहीं समझ पा रहे हैं कि जिस जमीन पर वो बैठे हैं वो जमीन यमुना की जमीन है, बर्बाद हो रही है और वर्ल्ड वाइड इसकी इजाजत किसी देश में नहीं दी जाती। बाद में सरकार की तरफ से नोटिस भी दिया गया, जो भी किया गया। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि हम लोग जब हम उस समय आज तक में थे, हम रिपोर्ट दिखला रहे थे, तो श्री श्री बेंगलोर से उन्होंने चार लोगों की एक टीम भेजी हमको समझाने के लिए कि आप ऐसी रिपोर्ट क्यों दिखलाते हैं। कल्चरल प्रोग्राम था और यमुना की जमीन थी, यमुना जो है हमारी संस्कृति से जुड़ी हुई है और हम सांस्कृतिक प्रोग्राम कर रहे थे। अब सोचिए बुद्धि का क्या हो गया है। तो हमने उनको समझाया कि कल्चर का मतलब क्या होता है, संस्कृति किस रूप में होती है। हमने कहा कि आप किसी को भी पढ़ लीजिए और पढ़ते पढ़ते आप पार्लियामेंट का जो एक हिस्सा था इसमें बड़ा शानदार भाषण रामधारी सिंह दिनकर ने दिया था और रामधारी सिंह दिनकर ने इस पर लिखा भी था। हम बोले पढ़िए, थोड़ा अध्ययन तो कीजिए आप लोग कि कल्चर से आप कैसे जोड़ रहे हैं। आपने पूरी जमीन बर्बाद कर दी, लेकिन उसी जमीन पर अक्षरधाम मंदिर बनाया गया लाल कृष्ण आडवाणी के समय में, उसी जमीन पर कांग्रेस के समय में कॉमनवेल्थ विलेज बना दिया गया, उसी जमीन पर। किसको दोष दें हम लोग? और इस देश के भीतर जब दिल्ली में खुले तौर पर प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री की मौजूदगी में उस कार्यक्रम में शरीक होना एक उत्सव के तौर पर माना जाता है, तो आपको जानकर हैरत होगी इस देश की 16 नदियां जिसको लेकर हम लोग युद्ध कर रहे हैं, उसमें हर नदी को लेकर है, गोदावरी को कभी सुनते हैं, कभी कावेरी को सुनते हैं, कभी ब्रह्मपुत्र को लेकर सुनते हैं। 16 नदियों को लेकर अलग-अलग जगह पर लगातार राज्य जो बिगड़ रहे हैं, उसमें पहली बार सरकार को समझ आया कि कमीशन से कुछ नहीं होगा तो एक अमेंडमेंट लेकर आई है इसी पार्लियामेंट सेशन में, वो अमेंडमेंट लेकर आए, यानी उन्होंने मान लिया कि पानी का संकट है, लेकिन उसमें एक सवाल एक पार्लियामेंट्री ने उठाया, बाहर, अंदर नहीं, बहस में नहीं। उन्होंने बोला एक साहब अगर इस अमेंडमेंट में आप ये भी जोड़ देते कि जो नदियों की जमीन है उस पर कोई कंस्ट्रक्शन करेगा तो उस पर क्रिमिनल केस हो जाएगा। सरकार बोली कमाल कर रहे हैं, सब तो सभी जेल में होंगे।
जल मंत्री इस बात को कह रहा है, आप सोच रहे हैं क्या हो रहा है इस देश में? उसी पार्लियामेंट का हम ज़िक्र आपसे कर रहे हैं। क्या ये क्राइम नहीं है? भाई कितनी ज़मीन नाग नदी की कहाँ चली गई, कितनी फुटारा तालाब की कहाँ चली गई, आप लोग उस ज़मीन का आकलन शुरू कीजिए। और तो और आपको एक जानकारी और दीजिए, गाय को लेकर बड़ी बेचैनी रहती है इस देश में। गाय को लेकर आपको जानना होगा कि गौचारण की भूमि एक होती है जिसमें गाय चरने जाती है, और सबसे ज़्यादा ज़मीन गौचारण की राजस्थान और हरियाणा में आती है। और सारी जब लिस्ट हम लोगों ने निकाली तो सारे पॉलिटिशियन जो दोनों ही पॉलिटिकल पार्टी के थे, इन जगह पे दो ही पॉलिटिकल पार्टी थी, बाद में चौटाला आ गए, लेकिन सारा कब्जा पॉलिटिशियन ने कर रखा है गाय की ज़मीन पर, और गाय को लेकर चिंता बता रहे हैं, बताते रहिए। अब आप क्या करोगे? यानी हमारी सबसे बड़ी संस्कृति है इकोनॉमिक कल्चर, आर्थिक संस्कृति, जिसमें आपको मुनाफा मिल जाए तो ठीक है, ना मिले तो ठीक है। और दुनिया के एक अच्छी बात एक और आई थी वक्ता, हमारे दिमाग में वो चीज़ें आ रही थी कि स्मार्ट सिटी में नागपुर का भी जिक्र है। आप लोग बहुत पता नहीं किस रूप में जान पाए हैं नहीं, जो पॉलिटिशियन नहीं तो कुछ अधिकारी बैठे हो तो कभी जानने की कोशिश कीजिएगा। इस स्मार्ट सिटी के लिए हमारे पास, हमारे माध्यम से वो दिल्ली में एक टीम आई, वो चाहती थी कि उस समय नायडू साहब थे शहरी विकास मंत्री, जो अब उपराष्ट्रपति हैं, उन्होंने कहा सर एक मीटिंग करवा देंगे आप हमारी तो अच्छा रहेगा, हम लोग आए हैं। वो अमेरिका में उनकी कंपनी है, हमने बोला करवा देंगे, उसमें क्या है, बोल देंगे कि आप लोग आए हैं और हमारे यहाँ तो विदेशी लोगों से सरकारें ऐसी घबराने लगती है, उनको लगता है शायद कुछ पैसा लेके आए हैं तो अच्छा है। तो हमने मीटिंग करवा दी। मीटिंग के बाद वो लोग जो थे वो हमारे पास आए, बड़ी प्रसिद्ध कंपनी है वो जो स्मार्ट सिटी पर दुनिया भर में काम करती है। उसने बोला, बड़ा हैरत बताया, उसने बोला कि सर हम आपके लिए फॉर्म लाए हैं, ये फॉर्म आप पता नहीं देख पाएंगे कि नहीं देख पाएंगे कंप्यूटर पे, आप लोग देख सकते हैं कंप्यूटर पे, स्मार्ट सिटी का फॉर्म का भी देख लीजिएगा। स्मार्ट सिटी में वाईफाई का जिक्र है, लेकिन स्मार्ट सिटी में पानी कैसे मिलेगा जिक्र ही नहीं है। ये कल्पना के परे है कि हिंदुस्तान में स्मार्ट सिटी बनेगी लेकिन उसमें पानी कहां से आएगा साहब, पानी का जिक्र नहीं है, उस प्लांट का जिक्र नहीं है जो पानी को साफ करेगा, जो हमारे यहाँ जो सबसे ज्यादा पानी दुनिया में बर्बाद किया जाता है, कोई जिक्र नहीं है। अब आप क्या करोगे? पॉलिसी बन गई, मीटिंग के मीटिंग दौर चले, नीति आयोग ने इस पे फैसला दिया, पनगड़िया साहब बड़े खुश थे, और पनगड़िया साहब उस समय नए नए पढ़ के आए थे, आईएमएफ की तरफ से आए थे और जानकारी दे रहे थे और हार्वर्ड और कैम्ब्रिज का जिक्र कर रहे थे। तो हम लोगों ने उनसे कहा कि एक वक्त प्लानिंग, प्लानिंग कमीशन में आप तो नीति आयोग में हैं, एक अहलूवालिया साहब भी थे, मनमोहन सिंह से कहा हमने, जो कि यही देखते थे कि उनका टॉयलेट में कितना शानदार संगमरमर लगा है कि नहीं लगा है। क्या कीजिएगा, एक ऐसे देश में हम लोग हैं।
हाल में पिछले दिनों की बात है, एक वर्ल्ड इंडेक्स काम करता है। आप लोग अपने मोबाइल पे काम कीजिए, अगर आप लोग ट्वीट वीट करते रहते हैं तो वर्ल्ड इंडेक्स को अपने मोबाइल पे आप पसंद कर लीजिए। उससे क्या है कि वो जो भी बताएगा वो आपके उस पर डाटा आते रहेगा। मोदी सरकार के दौर में आंकड़ों के हिसाब से जानकारी आई थी क्या कुछ पर्यावरण को नुकसान पहुंचाया गया है जिससे पानी की कमी हो जाए। बिल्कुल ये आंकड़े आए थे। एक दूसरी स्थिति आई 26 तारीख को, 26 जुलाई 2019 लोकसभा में क्वेश्चन पूछा गया कि इस देश में कितने पेड़ काटे गए हैं। बाबुल, अच्छा आप लोग को पता है इस देश का पर्यावरण मंत्री कौन है? कोई जानता है क्या? बड़ा मुश्किल सवाल है ये, हम लोग को पर्यावरण मंत्री नहीं पता। जो पर्यावरण मंत्री है वही सूचना प्रसारण मंत्री भी है, प्रकाश जावड़ेकर। जो स्टेट मिनिस्टर है वो बाबुल सुप्रियो है। तो एक वक्त में पर्यावरण मंत्री का महत्व होता था, कमलनाथ जी का लोग जानते थे, जयराम रमेश को भी जानते थे। तो चीजें डाइल्यूट किस तेजी से हुई है, कांग्रेस शायद अभी भी उस जहन में होगी कि कोई पर्यावरण मंत्री होगा जो पर्यावरण की चिंता करेगा। जी नहीं, इस सरकार ने सत्ता में आते ही सबसे पहला काम यह किया कि जो कैबिनेट डिसीजन लेगी किसी भी इंडस्ट्री को लेकर, डेवलपमेंट कार्य को लेकर, पर्यावरण मंत्री की मौजूदगी उस कैबिनेट में रहेगी और उसी जगह पे यह फैसला हो जाएगा कि यह प्रोजेक्ट पास कर दिया गया, एनओसी दे दिया जाएगा। इससे पहले यह होता था कि वहां कैबिनेट डिसीजन लेती थी, फिर वो पर्यावरण मंत्रालय के पास जाता था और पर्यावरण मंत्रालय अपने तौर पर जांच करता था और उसके बाद बताता था। इंदिरा गांधी तक के समय में इंदिरा गांधी उस कॉपी को देखती थी क्योंकि उनको प्रकृति से थोड़ा प्रेम था। उसके बाद स्थिति नाजुक होती चली गई। बहरहाल लोकसभा में पूछा गया, पूछने वाले भी कौन? बीजेपी के ही सांसद रूड़ी थे और रवि किशन थे जो गोरखपुर से जीत कर आए हैं, जो पिछली बार कांग्रेस के टिकट पर लड़े थे, हार गए, इस बार बीजेपी में चले गए, जीत गए। तो इसका मतलब है पार्टी मैटर नहीं करती है, तो जीत गए। खैर, इन लोगों ने सवाल किया कितने पेड़ काटे गए। बाबुल सुप्रियो ने कहा देखिए पेड़ काटे गए लेकिन हमने पेड़ लगाए भी हैं। ठीक वैसे ही जैसे नागपुर में हम दो दिन से, चूंकि विदर्भ में हैं, तो हम दो दिन में इस खबर में हितवाद में हम पढ़ रहे थे कि हम लोग बड़े ग्रीनरी पर काम कर रहे हैं, खूब पेड़ हम लोगों ने लगाया है। ठीक वैसे ही उन्होंने वहां पर भी कहा। 2014-15 में उन्होंने बाकायदा हर साल का आंकड़ा दिया अपनी घर सरकार का। 2014-15 में हम लोगों ने तेईस तेईस लाख चौंतीस हजार तीन सौ उन्नीस पेड़ काटे। 2015-16 में हमने सोलह लाख छियानवे हजार नौ सौ सत्रह पेड़ काटे। 2016-17 में बढ़ते जा रहा है। 2016-17 में सत्रह लाख एक हजार चार सौ सोलह पेड़ काटे। 2017-18 में पच्चीस पच्चीस लाख बावन हजार एक सौ चौंसठ पेड़ काटे। 2018-19 में छब्बीस लाख इक्यानवे हजार अट्ठाईस पेड़ काटे। सबको जोड़ दीजिएगा तो ये एक करोड़ नौ लाख पचहत्तर हजार आठ सौ चौवालीस होगा। ये पार्लियामेंट में दिया हुआ जवाब है। इसका मतलब ये हुआ, हर दिन छः हजार चौदह पेड़ काटे, हर घंटे दो सौ पचास पेड़ काटे, हर मिनट चार पेड़ काटे। जवाब क्लियर है? सुरजेवाला ने ट्वीट किया, देखिए साहब बर्बाद कर दिया, विजन नहीं है, क्लियर रहिएगा, हम मानने को तैयार नहीं है कि पॉलिटिशियंस के पास विजन है। सुरजेवाला से हमारा संवाद होता है, हमने कहा यार एक बात बताओ, आपने ट्वीट कर दिया, आपके पास कोई विजन है पेड़ नहीं काटने का? बोले नहीं, क्यों, एक लाख एक करोड़ पेड़ कट गए साहब, आप समझ नहीं रहे हैं, तो विकास कार्य के लिए पेड़ काटेगा, ये क्या मतलब है? और उसमें बाकायदा उसने लिखा है कि cutting of trees due to development work, वो पार्लियामेंट के जवाब में ये लिखा गया है। हमने कहा एक बात बताइए, 2009 से 2014 में कितने पेड़ काटे गए थे? उसने बोला देखना पड़ेगा। अरे हम बोले कमाल है, देखना पड़ेगा, आप साहब प्रवक्ता हैं, राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं, आपको जानना चाहिए, किसी भी कांग्रेसी को जानना चाहिए। आप किसी का विरोध कर रहे हैं तो आपको अपनी जमीन तो पहचाननी होगी ना, बिना अपनी जमीन पहचाने आप क्या करेंगे? अगर कुछ भी बोलेंगे तो जाहिर है कल वहां से खड़ा होके नरेंद्र मोदी बोलेंगे जो प्राइम मिनिस्टर हैं इलेक्शन के समय, आप चोर हैं, अब आप करो, बोलते रहो। बोले हमने तो कम चोरी की, आपने ज़्यादा किया, बोलते रहो। 2009 से 2014 तक के बीच में हिंदुस्तान में जो पेड़ की तादाद थी वह भी कमोवेश एक करोड़ दो लाख थी। पेड़ कटे थे, इधर भी पेड़ कटे हैं। सबसे ज्यादा पेड़ हिंदुस्तान में उस न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी के बाद कटे हैं जो कि 91 में आई, और पहली बार हमारा जो जंगल था वो कम हो गया, छोटा हो गया। इसकी भी एक फिलॉसफी है। इसकी फिलॉसफी ये है कि हम लोग जो पेड़ काटते हैं वो बहुत पुराने पेड़ होते हैं, पेड़ में खासियत होती है, ज़मीन के नीचे पानी ले जाता है, हमारा ग्राउंड वाटर बचता है। जो नए पेड़ लगाए जाते हैं, कॉमनवेल्थ गेम में जो दिल्ली के भीतर पेड़ लगाए गए, जो विलेज तैयार किया गया, कॉमनवेल्थ विलेज, जो शीला दीक्षित के समय था, कलमाड़ी जी सब काम करवा रहे थे, जो घोट-, घपले घोटाले का जो भी आरोप लगा, लेकिन पेड़ जो पनपे कॉमनवेल्थ गेम के समय जो आज की तारीख में पनपे हैं, उसका परसेंटेज है 2.5%। इसको और माइन्यूटली समझने की कोशिश कीजिए। ये जो पेड़ कटते हैं इसकी एवज में बहुत पेड़ लगाए जाते हैं और उन ओवरऑल परसेंटेज 17% पार नहीं करता है। इसका मतलब पेड़ लगातार कम हो रहे हैं। ये तो आपने एक हिस्सा जाना, दूसरा हिस्सा इसका जानिए। पेड़ के भी क्या होते हैं, अलग-अलग डिजाइन होते हैं। जो फॉरेस्ट जो हमारे यहाँ कम हो रहा है और हम जो पेड़ लगा रहे हैं, इसको तीन तरीके से इसका पूरा का पूरा एनालिसिस किया जाता है। एक होता है डेंस फॉरेस्ट। डेंस हमारे यहाँ जो पुल पूरा भारत जो है उसको अगर एक साथ आप जोड़ दीजिएगा तो तकरीबन 21-22 फीसदी जंगल यानी पेड़ और जंगल का हिस्सा उसमें निकल कर आता है जहाँ पर पेड़ लगे हुए हैं, और बाकी 79 परसेंट में पेड़ नहीं लगे हुए। ये हम लोग गवर्नमेंट का आंकड़ा है ये, इसमें कुछ, लेकिन इसमें जो जिसको वीडीएफ कहते हैं हम लोग, वेरी डेंस फॉरेस्ट, ये भारत में जो है ज्योग्राफिकली जो है सबसे ज़्यादा, इसका परसेंटेज जो है तीन परसेंट से भी कम है। Very dense forest, very dense forest की खासियत ये होती है कि ये मैक्सिमम कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्व करता है। मैक्सिमम डेंस फॉरेस्ट जो है सबसे ज़्यादा पानी की बचत करता है और पानी को आने वक्त के लिए ग्राउंड वाटर के तौर पर तैयार करता है। दूसरे नंबर पर आता है मॉडरेट डेंस, इसमें 40 से 70 फीसदी पेड़ रहते हैं, बाकी जगह खाली रहती है, ये लगभग साढ़े नौ फीसदी है। और तीसरी स्थिति आती है ओपन फॉरेस्ट, ओपन फॉरेस्ट में भी लगभग नौ फीसदी रहता है। तीनों को जोड़िएगा तो 21 परसेंट आएगा। लेकिन दुनिया भर में डेंस फॉरेस्ट को नुकसान नहीं पहुंचाया जाता है। भारत में पूरा जो धंधा है लकड़ी का, वो पूरा डेंस फॉरेस्ट के नाम पर है। और हम जो जमीन दिखलाते हैं कि हमारी जमीन फॉरेस्ट के नाम पर बढ़ गई, ये एक अलग स्कैम है पूरा का पूरा। डाउन टू अर्थ मैगजीन एक निकलती है, उसने पूरी एक उसकी कड़ी बतलाई और उस पर काम करना शुरू किया। अनिल अग्रवाल थे उस समय, उस समय से ये काम शुरू हुआ, अभी भी उस पर लगातार आर्टिकल्स आते हैं इस बात को लेकर। हमारे यहाँ आपको जानकर हैरत होगी कि जो उन्नीस सौ सत्तासी में हमारा जंग, जो पेड़ जहाँ जहाँ लगे थे, आज की तारीख में सरकार से अगर आप डाटा मांगिएगा तो उन्नीस सौ सत्तासी में जितने स्क्वायर किलोमीटर में पेड़ लगे हुए थे, 2019 में उससे ज्यादा इलाके में पेड़ लगे हुए हैं। तो किसी को भी आश्चर्य होगा, दुनिया में कोई व्यक्ति आएगा भारत पर रिसर्च करने तो कहेगा कि जनाब ये तो पहले कम जमीन थी पेड़ वाली, अब ज्यादा जमीन हो गई। 1987 छह लाख चालीस हजार आठ सौ उन्नीस स्क्वायर किलोमीटर पेड़ लगा हुआ था इसने बड़े में। 2017 छह लाख चालीस हजार से बढ़कर ये सात लाख आठ हजार हो गया, बढ़ गया। अब इसके नियम कायदे क्या कहते हैं कि आप मॉडरेट और ओपन फॉरेस्ट में पेड़ लगाइए और डेंस फॉरेस्ट को खत्म कर दीजिए। इसको आप सरल तरीके से ऐसे भी समझें कि डेंस फॉरेस्ट में जितनी जमीन में 100 पेड़ होते हैं, मॉडरेट में उतनी ही जमीन में लगभग 40 पेड़ होते हैं और ओपन फॉरेस्ट में उतनी ही जमीन में सिर्फ 10 होते हैं। इसका मतलब यह है कि 100 पेड़ काटेंगे, 10 पेड़ लगाएंगे, इक्वल हो गया।
ये हमारे यहाँ स्कैम होता है और इसके लिए बाकायदा मतलब कम्युनिटी डाटा जो गवर्नमेंट इन पे आप जाइएगा, मीडिया यहीं पर कमज़ोर पड़ जाता है कि वह इस बात को रिसर्च करने के लिए उसको जंगलों में जाने की ज़रूरत नहीं है, खुद ही देख ले। ब्यूरोक्रेट्स बड़े ईमानदार भी होते हैं, उनको लगता है कंप्यूटर पे बैठे हैं तो सारी बात सच लिख दें, तो इस सच के चक्कर में क्या होता है, वो बोलते हैं उज्ज्वला योजना से घर घर पहुंच गया, नेट पर देखिएगा, जब सरकार का ही जो देखिएगा गवर्नमेंट इनका दबा के, तो पता चलेगा चालीस परसेंट क्या पहुंची उज्ज्वला योजना। आप बोलिएगा जनधन योजना में सबको साथ खाता खुल गया, आरबीआई के उस पर फाइल पे जाइएगा, उसमें नेट पर देखिएगा, उसमें आपको पता चलेगा सर तेईस परसेंट काम कर रहा है, बाकी सतहत्तर परसेंट तो काम ही नहीं कर रहा है। अब आप बोलिएगा साहब आप ही का आरबीआई का डाटा कहता है सतहत्तर परसेंट जनधन काम नहीं कर रहा है, जो दूसरा दूसरा खाता सबने खुलवा लिया वही काम कर रहा है, तो बोलेंगे आप झूठ बोल रहे हैं। वो बोलेगा झूठ बोल रहे हैं, मीडिया बोलेगी हाँ वो सही कह रहा है, वो झूठ, हम लोग झूठ बोल रहे हैं। अब आप करो क्या करोगे? और इसकी एक अलग इकोनॉमी है, क्योंकि हम लोगों ने सब चीज़ों को इकोनॉमिक कल्चर से जोड़ दिया है, तो मीडिया को भी मुनाफा चाहिए, मान लीजिए वह भी उस मुनाफे के रेंज में आ गई है और इस मुनाफे के रेंज में चीज़ें काम कर रही है। अब आप सोचिए कि महाराष्ट्र ऐसे राज्यों में से आता है जहां पर सबसे ज़्यादा योजनाओं ने यहां के पेड़ को नुकसान पहुंचाया है, और उसमें भी नागपुर मुंबई एक्सप्रेस हाईवे जो बनाने का जिक्र है, जिसमें पता नहीं आपके कितने घंटे कम होने वाले हैं, इस बात का जिक्र विधानसभा में जरूर किया गया होगा कि आपके आठ घंटे सफर में कम हो जाएंगे जब आप नागपुर से गाड़ी स्टार्ट कीजिएगा और मुंबई पहुंचने के लिए फर्राटे से पहुंच जाइएगा, लेकिन ये किसी ने नहीं बताया कि आपके जिंदगी के कितने घंटे कम हो जा रहे हैं, नहीं बताएगा कोई। आपके लिए एक्सप्रेसवे तैयार है। महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा योजनाएं इस दौर में आई है जिन्होंने सबसे ज़्यादा पेड़ों को काटा है, और महाराष्ट्र उन राज्यों में शुमारी हो रही है वर्ल्ड वाइड जहां पर सबसे ज़्यादा शहर के तौर पर महाराष्ट्र की मौजूदगी रहे, लेकिन सबसे ज़्यादा शहरी गरीब महाराष्ट्र में ही है। सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट का नुकसान महाराष्ट्र में ही परियोजना के नाम पर हो रहा है। सबसे विकट स्थिति उन जगहों पर सबसे ज़्यादा है जो सबसे डेवलप स्टेट है। बंगाल में कम हो रहा है, झारखंड में कम हो रहा है, उत्तर प्रदेश में कम हो रहा है, बिहार में कम हो रहा है, यहां पूंजी पहुंची नहीं। अब हर जहन में एक सवाल होना चाहिए, इसका मतलब यह है कि डेवलपमेंट ना किया जाए, ये सवाल आना चाहिए। और ये बहस कोई आज की नहीं है। भाखड़ा नंगल डैम बना, उस समय चीन में माओ ने कहा हम लोग रहट पे काम करेंगे। भारत में रहट की संख्या चीन से ज्यादा थी। हम लोगों ने रहट सिस्टम खत्म करना शुरू किया। सिंचाई व्यवस्था जो हमारी देशी तकनीक की थी हमने कथ-, खत्म करना शुरू किया। नेहरू ने हर चीज बड़े-बड़े बातों का जिक्र किया, बड़े बांध, बड़े इंडस्ट्री, सारी चीज़ें ठीक है। उस समय मिक्स्ड इकोनॉमी थी, पैसा नहीं था। इंदिरा गांधी और एक कदम आगे बढ़ी। इंदिरा गांधी ने कहा इकोनॉमी डामाडोल है, भूखमरी की स्थिति है, ज़्यादा अनाज उपजाइए। बीच में लाल बहादुर शास्त्री जी को भी समझ में आया कि क्यों किसानों को महत्व देने की ज़रूरत है। ये सारी चीज़ें चल रही है।
ये सारी चीजें इस पीरियड तक जब आप देखिएगा तो आपके जहन में इंदिरा गांधी तक जब आप रीड कीजिएगा तो देश की स्थिति कैसे पटरी पर आए या ठीक है, ये विचार था। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स ने कहा सबसे ज्यादा मुनाफा कहां से आए, हमारे लिए डेवलपमेंट वही है, और वहीं से हम डाइवर्ट होते हैं। और हमारी आपकी लाइफ में खूब पैसा है हमें, लेकिन समझ में नहीं आया कि खूब पैसा कमा लिया, सारी चीजें हैं, वाकई पानी हमने जब सुना, चूंकि हम पहली बार 1988 में आए थे नागपुर, और यकीन जानिए उस समय भी दिल्ली की हवा में चूंकि अरावली की पहाड़ी जो थी कट रही थी, जमीन बिक रही थी, जो गुड़गांव का इलाका है दिल्ली से सटा हुआ, हम लोग इसको महसूस कर रहे थे, वहाँ पढ़ाई कर रहे थे, तो जाते थे, देखते थे, समझते थे। और नागपुर में आके वाकई नाइन एटी एट का हम जिक्र कर रहे हैं, हमने महसूस किया वाकई ग्रीन सिटी है ये। लेकिन परसों तरसों जब हम आ रहे थे, एयरपोर्ट से उतरे और घर जा रहे थे, तो जो ड्राइवर था वो बार बार कह रहा था, ये पागल हो गए क्या नेता सब, बताइए ना, कोलतार की सड़क भी खड़ा खोद दिया, नीचे भी खोद दिया और ऊपर भी बना रहा है। वो बुड़बड़ाते हुए जा रहा था क्योंकि शाम के समय पहुंचे थे, फ्लाइट लेट थी, तो जगह जगह जाम लगा हुआ था। तो हम पूछ रहे थे, बार बार हमसे पूछता था दिल्ली में भी इतना जाम रहता है क्या? नहीं, हम बोले ट्रैफिक चलते रहता है, लेकिन जाम तो रहता है, लेकिन ऐसा नहीं रहता है यार जैसा यहाँ पर हम देख रहे हैं, डंपर भी सड़क पे खड़ा हुआ है और मेन रोड पे जो वर्धा रोड है हम उसका जिक्र कर रहे हैं, ऊपर पता नहीं कब गिर जाए, क्या हो जाए, किसके लिए बनाया गया, किस रूप में। ये इसलिए नहीं बनाया गया है कि आपको सुविधा मिले, ये इसलिए बनाया गया है कि हमारी इकोनॉमी पांच ट्रिलियन पहुंचेगी कैसे, वो पूंजी है कहां हमारे पास? हमारे पास डेवलपमेंट वर्क की स्थिति में चीजें आ ही नहीं रही है। अगर राहुल गांधी ने कहा कि हम छह हजार रुपए महीने देंगे, तो यकीन जानिए दूसरी स्थिति केजरीवाल की भी समझने की कोशिश कीजिए। उसने अगर कहा मुफ्त में बिजली और पानी देंगे, तो इसका मतलब यह है स्टेट के पास इतना पैसा आता है टैक्स और बाकी माध्यमों के जरिए, वो चाहे तो आपसे टैक्स नहीं ले। इस बात का अध्ययन इस बीजेपी ने भी किया था जब ये सत्ता में नहीं आए थे और 2013 में जिक्र करते थे हम लोग सत्ता में आएंगे तो पूरा टैक्स माफ कर देंगे। बाकायदा अखबारों में लेख लिखे गए, कटिंग है उसकी हमारे पास। हमने केजरीवाल से कहा उस पीरियड में कि यार आप कर रहे हो, कम से कम दो दिशा में काम शुरू करो, हेल्थ और एजुकेशन, ऐसी व्यवस्था करो। तीसरी स्थिति हमने 2017 में उससे कही कि आप ऐसी व्यवस्था करो कि हम लोग कहीं भी पानी पिए तो साफ पानी पिए। हम बोले कितना पैसा आता है, क्या पैसा लेके करोगे, कहाँ ले जाओगे, अच्छी चीजों को दे दोगे, ये अलग मसला है, मान लीजिए डाइल्यूट हुआ, डाइवर्ट हुआ, गड़बड़ हुआ, जो हुआ, लेकिन मान लीजिए दो फील्ड में आज की तारीख में हेल्थ सेक्टर को लेकर चर्चा हो रही है, एजुकेशन को लेकर चर्चा हो रही है ना, वर्ल्ड वाइड चर्चा की जा रही है।
हम चुन कर आए हैं तो हम आगे पांच साल के लिए आए, इसके लिए हमको डेवलपमेंट चाहिए, या हम ऐसा डेवलपमेंट करके जाएं कि हमारे बच्चे भी गर्व से कहें कि देखिए हमारे पिताजी पॉलिटिशियन थे, उन्होंने ये काम किया, तो एक अच्छा काम किया और आने वाले वक्त में उनका नाम सम्मान तरीके से तो ले पाए। हमें नहीं लगता है कोई किसी पॉलिटिशियन का नाम कोई आम व्यक्ति बहुत सम्मानित तरीके से लगता है, और नई पीढ़ी को तो पता ही नहीं है कुछ, वो तो पॉलिटिशियन से वर्चुअली घृणा करती है, देखते ही बोलेगा यार फालतू है, चलो यार छोड़ो यार, कोई रहे। हम इसमें कोई ऐसा मत कहिएगा कि इस फला पॉलिटिकल पार्टी फला पॉलिटिकल पार्टी, ये फैक्ट है कि आज की तारीख में किसी भी न्यूज़ चैनल पे नरेंद्र मोदी दिखाई देते हैं, घर वाला चैनल बदल देता है, फैक्ट है। लेकिन 2014 में नहीं बदलता था, ये भी फैक्ट है, क्योंकि 2014 में एक उम्मीद थी, एक आस था, एक भरोसा था, पांच साल में डाइल्यूट हो गया, ये भी एक फैक्ट है। लेकिन लेकिन डेमोक्रेसी तो चुनाव से होती है ना। आपको जिस दिन वाकई पता चल जाएगा कि आप जो वोट डालते हैं वो आप तय नहीं करते हैं, कुछ और कहीं और से तय हो रहा है, तो पता चलेगा। पता नहीं क्यों हमको लगता है कि 2088 सीटें हैं महाराष्ट्र विधानसभा की, 288, सॉरी 288 सीटें हैं महाराष्ट्र विधानसभा की। आ, वो महायात्रा निकाल रहे हैं राज्य के मुख्यमंत्री, महाजनादेश यात्रा ना, हाँ। और उधर शिवसेना में जो बाल गोपाल हैं वो भी सड़क पे हैं, वो भी खुद को सीएम बता रहे हैं। कांग्रेस हिचकोले खा रही है, उसे समझ नहीं आ रहा है, तो ऐसे सम्मेलनों के जरिए सामाजिक कार्य कर रही है, ऐसा मान रही है। एनसीपी में शरद पवार की थ्योरी फिलॉसफी पे सब चल रहे हैं। कितना भी प्रचार कर ले, सुन लीजिए रिजल्ट क्या होगा। 222 सीट बीजेपी शिवसेना जीतेगी। कितना भी प्रयास कर लीजिए, कोशिश की जाएगी 150 के लगभग उसमें बीजेपी जीते। लिख लीजिए इस बात को, हम लोग जिक्र करेंगे जब रिजल्ट आएगा। क्या जिंदाबाद ये आप लगाइए, हम लोग तो जिंदाबाद कहने की स्थिति में ही नहीं आ पाते हैं। मेहनत कर लीजिए। अब अगर ये सारी स्थिति है, डेमोक्रेटिक सेटअप अगर काम नहीं कर पा रहा है, तो हम कैसी पॉलिटिक्स करें? यहीं से उन पॉलिटिशियंस जो बैठे हुए हैं उनको ये समझ आनी होगी कि अब उन्हें डेमोक्रेसी की नई परिभाषा गढ़नी है, जो पता नहीं क्यों हमको कांग्रेस के बाहर से बैठे हुए कांग्रेस के बारे में लगता है। राहुल गांधी इस बारे में सोच रहे हैं, इस पेड़ को हिला दो। जो लोग पेड़ पर बैठे हुए थे वो जो सोच रहे थे हम ही पेड़ हैं, वो गिर तो जाएं, फिर देखेंगे क्या करना है।
हमको पता नहीं क्यों ऐसा लगता है। हमारे जितने भी आदान प्रदान जो भी होता है, हमको ये लगता है कि ये फीलिंग आ गई है। हिलाओ यार, छोड़ो, कांग्रेस ध्वस्त होगी, होने दीजिए, लेकिन ये तो क्लियर है ना कि नहीं जीतेंगे, तो कांग्रेस को तो खड़ा कर दें। जिस दौर में पता चलेगा कि हमारे पास सत्ता है, उस वक्त हम क्या करेंगे, हमें यह भी तो पता होना चाहिए। तो क्या हम उस दिशा में काम करना नहीं शुरू कर दें? हमको लगता है ये समझ अब डेवलप होनी पड़ेगी। शरद पवार का जमाना चला गया जब चीज़ें मैनेज हो जाती थी। एनसीपी बनाई थी तो हर जिले के जो सबसे रईस लोग थे उन्हें सेक्रेटरी लेवल पे लाके खड़ा कर दिया था। तुम ही देखो, पैसे से पैसा तो एक ही के पास है, पावर एक ही के पास है, बीजेपी के भीतर भी सत्ता एक ही के पास है। बीजेपी भी अब ऑर्गेनाइज्ड वे में नहीं सोच सकती है। मान लीजिए बीजेपी का कोई नेता बोले जाके कि महाराज आप क्या कर रहे हैं, बीएसएनएल आपने खत्म कर दिया। हम चंद्रपुर गए तो हमें बीएसएनएल के अधिकारियों ने बताया कि हमारी बिल्डिंग में जो लाइट आती है वो लाइट कट गई है क्योंकि बिजली का पैसा नहीं दिया जा रहा है, बाहर बैठ के काम कर रहे हैं। हमने बोला आप इतना ही जानते हैं, हमसे सुन लीजिए क्या है स्थिति। छत्तीसगढ़ में रमन सिंह सरकार आखिरी वक्त में कंगना रणावत को बुलाती है और उनसे मोबाइल दान कराती है। जियो का ऐप फ्री में दिया जाता है, पचास हजार मोबाइल तुरंत बांटे जाते हैं। आने वाले वक्त में वो दो लाख मोबाइल बांटे जाएँगे, रमन सरकार इसका ऐलान करती है। और उसकी एवज में जियो को क्या मिल रहा है? भाई ऐसा बिजनेसमैन तो हमने देखा नहीं। जो लुटाए जा रहा है लुटाए जा रहा है। एक फिलॉसफी है, आपके डाटा उसके पास आ रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन फिर भी हिंदुस्तान तो हिंदुस्तान है। वो देखता है जब तक लूट का माल है ले लीजिए, जिस दिन पैसा वसूलेगा हम छोड़ देंगे। ये बड़ा बेसिक नियम है। उसको फ्री ऑफ कॉस्ट बीएसएनएल का इंफ्रास्ट्रक्चर दिया गया छत्तीसगढ़ में। बघेल साहब सीएम बने, हमारा जाना हुआ, हमने बोला महाराज वो लीजिए तो जिक्र तो कीजिए, उन्होंने जिक्र किया। फिर अब वो क्या करेंगे आगे की कार्रवाई मुख्यमंत्री हैं वो समझिए अपना, लेकिन हमने कहा आप जिक्र तो कीजिए इसका कि हम बीएसएनएल को फिर से जीवित यहाँ पर नहीं मरने देंगे। बोले लेकिन वो सेंटर के हिस्से में आता है, हम लोग कैसे डेवलप करेंगे, क्या करेंगे। हम बोले ये अलग हिस्सा है, लेकिन आप स्टेट लेवल पे चीजें वर्क तो शुरू कीजिए, आप मुख्यमंत्री हैं राज्य के, आप अपने तौर पे काम करना तो शुरू कीजिए। उन्होंने कुछ चीजें काम शुरू की, क्योंकि आदिवासी बहुल इलाका है, तीस परसेंट से ज़्यादा आदिवासी हैं, उसके लिए उन्होंने काम करना शुरू किया। लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर उसको, और जरा एक चीज और सुन लीजिए, बीएसएनएल सिक्स और सेवन जी पर काम कर रहा है, जो कि साउथ कोरिया की कंपनी काम कर रही है। वो सिर्फ बीएसएनएल हमारे यहाँ काम कर रहा था, उसकी टेक्नोलॉजी और उसके जो वैज्ञानिक हैं वो इस रूप में आगे बढ़े हुए थे। और अभी हमारे यहाँ जो जितने भी वोडाफोन, एयरटेल और जियो आया है, ये फोर जी लिखता है, फाइव जी पे जाने का जिक्र कर रहा है, लेकिन आपका मोबाइल टू जी और थ्री जी में ही अटका हुआ है, उससे फास्ट काम नहीं करता है। तो आपको लिख के कुछ भी आ जाए, लेकिन उसके ब्रांड एम्बेसडर जब प्राइम मिनिस्टर है तो आप कहाँ आवाज लगाइएगा।
अब आप किस गली जाइएगा? तो ये तो पॉलिटिशियंस को समझना है, हमको लड़ाई कैसे लड़नी है आने वाले वक्त में, ये वो समझने को नहीं तैयार है। तो हमारा ये कहना है कि भाई आप 2014 हारे, 2019 हारे, 2024 भी तो हार जाइएगा, तब तक तो आपकी उम्र खत्म। आपने क्या किया? संघर्ष किया, कुछ आ गया पैसा, जिंदगी चल पड़ी। ये काम सार्वजनिक जीवन का सच तो नहीं हो सकता है, यही काम मीडिया का है। हम नहीं समझ पाते हैं कि जो संपादक बैठे हुए हैं या जो मीडिया इंस्टीट्यूशंस चला रहे हैं उनको भी खूब पैसा दिया गया, लेकिन उनके साथ एक पॉजिटिव चीज यह है कि उन्होंने एक पूंजी लगाई है। अब पूंजी लगाना भारत में बड़ा क्लियर कट इंडिकेशन है, अगर आप पूंजी लगाते हैं तो आपको प्रॉफिट चाहिए, तो प्रॉफिट देने की स्थिति में यह है कि एक तरफ विज्ञापनों से जो पैसा आता है, कोई शख्स बोल रहे थे कि टीआरपी की दौड़ में लगे रहते हैं, अब नहीं लगे रहते हैं, माफ कीजिए, कोई चैनल टीआरपी की दौड़ में नहीं रहता है। टीआरपी की दौड़ तब तक थी जब तक विज्ञापनों के पैसे पर न्यूज़ चैनल निर्भर थे, और टीआरपी की दौड़ से जो पैसा मिलता था 2013-14 में वो 1400 करोड़ का था, 2018-19 में वो 2000 करोड़ का हो गया। लेकिन उसके ठीक पैरेलल में मोदी गवर्नमेंट ने मीडिया के लिए, सिर्फ न्यूज़ चैनल के लिए प्रिंट अलग से आंकड़ा है, हर साल लगभग साढ़े पांच हजार करोड़ रुपए चुनाव प्रच-, माने प्रचार में खर्च करना शुरू कर दिया। तो उस विज्ञापन पे अब टीआरपी की रेस नहीं है, अब मोदी भक्ति की रेस है। आप देखे ना देखे वो दिखाएगा, क्योंकि उससे पैसा मिल रहा है, तो उसमें क्या प्रॉब्लम है भाई? जब कर्नाटक में जनता ने जिसको चुना वो विधायक खुले तौर पर, वहां पर एक टेलीविजन है पब्लिक टीवी, कन्नड़ भाषा में जाता है, वो, वो भी एक पत्रकार चलाता है, इंडियन एक्सप्रेस में पहले काम करता था, अपने परिचित ही हैं, तो इसलिए हम लोग कन्नड़ कभी-कभी देख लेते हैं, समझ नहीं पाते हैं, तमिल समझ लेते हैं, पत्नी तमिल की है इसलिए। तो खैर कन्नड़ वो देख रहे थे, उसने क्या किया, विधायक का नाम कांग्रेस पार्टी या विधायक का नाम जेडीएस इज इक्वल टू 100 करोड़ प्लस फला कॉरपोरेशन का हेड बनाया जाएगा। यार जनता ने आपको चुना और आपने अपनी कीमत लगा दी बीच बाजार में, और खुले तौर पर मीडिया में दिखाया जा रहा है, और कोई कुछ देश में सब चीज के लिए अभ्यस्त हुए जा रहे हैं। तो हम लोग धीरे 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 इस रूप में अभ्यस्त होते चले जा रहे हैं कि हम इस बात की चिंता करने को ही तैयार नहीं है कि आज पानी नहीं है, कल वायु दूषित होगी, परसों डेवलपमेंट के नाम पे कुछ और होगा, हमारे पास कुछ पैसा, हमारे पास कुछ भी चीजें नहीं बचेंगी साहब। और अब तो डेमोक्रेटिक सेटअप जब डगमग हो चला है तो आपके पास न्यू पॉलिसी क्या है पॉलिटिक्स की? हम ये समझ नहीं पाए कि पार्लियामेंट के भीतर क्यों विपक्ष बैठा हुआ है।
हम नहीं समझ पाते हैं। जनता ने आपको चुन दिया ना, जनता ने जब चुन लिया, आपकी आपकी जो सदस्य संख्या है वो ना राज्यसभा में रोक सकती है, ना लोकसभा में किसी बिल को रोक सकती है। आप आरटीआई बिल को पास होने दे दी गए, आप उसके खिलाफ हैं लेकिन पास हो जाता है। तीन तलाक को लेकर मान लीजिए बहस करते हैं, वो एक अलग हिस्सा है कि वो होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, लेकिन एक आतंकवाद का कानून भी आता है, उसको भी आप पास होने दे देते हैं, साथ खड़े हो जाते हैं दो अमेंडमेंट के साथ। आप जनता के बीच में जाइए, जनता ने अब आपको चुना है और पार्लियामेंट में जो सरकारें जो निर्णय लेती हैं उस पर डिस्कशन जनता के बीच में जाके अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में करना शुरू कीजिए, चाहे वो विधायक हो चाहे सांसद हो। अरे तुम जनता के बीच में जाओ, अब वहाँ से जागृति पैदा करो और उनके बीच ये एहसास पैदा करो कि हम और तुम एक ही हैं। नहीं साहब, लेकिन हम तो सांसद हैं, हम तो विशेषाधिकार वाले व्यक्ति हैं। हाँ तो रहिए कुछ दिन में, अभी सिक्योरिटी छिनी है, परसों घर छिनेगा, तरसों कुछ और होगा, पर अगले दिन जेल में होंगे। यही हो रहा है। कुमार स्वामी को कहा गया स्टेबल गवर्नमेंट के लिए आप हमारे साथ आ जाइए। एक लाइन, अगली लाइन में कहा गया तुमने जितने भी निर्णय लिए हैं वो सब निर्णय की जाँच होगी, हम सत्ता में आते ही करेंगे। एक तरफ सुविधा है, दूसरी तरफ जेल है, क्या चूज करोगे? हर के साथ यही कर दिया आपने। तो जिसमें नैतिक बल होगा, ईमानदार होगा, वही ना टिकेगा फाइनली, दूसरा तो नहीं टिकेगा। इसमें जो संकट है, जब आपके वोट से चीजें तय नहीं हो पा रही है, तो ये एक नया टेक्निकल फॉल्ट आ गया। हम आप आने वाले वक्त तक समझ पाएँ कि उसका क्या फार्मूला काम करता है, वो फार्मूले तक पहुँचते पहुँचते जब तक हम पहुँचेंगे तब तक एक दूसरी पीढ़ी आ चुकी होगी। उस पीढ़ी को जानकारी वैसी ही होगी जैसे संसद के भीतर उसने बताया एयरपोर्ट के बारे में। तो इतिहास कौन सा लिखा जाएगा, कौन सा रचा जाएगा, एक नया डेफिनेशन हो गया। और आने वाले वक्त के लिए अज्ञानता ही अगर ज्ञान हो जाएगी तो आप क्या करोगे? तो हम एक ऐसे प्रोसेस में हैं, इसीलिए हमारा सवाल ये नहीं है कि इस बजट में भी सबसे ज़्यादा पैसा इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए अलोकेट किया गया, ये जानते समझते हुए कि वह इंफ्रास्ट्रक्चर के पैसे से उस जनता की ज़िंदगी पर असर पड़ने वाला है, मुनाफा उस कॉरपोरेट को मिलने वाला है, उस कॉरपोरेट के जरिए फंडिंग पॉलिटिकल पार्टी को मिलने वाली है, वो एक ही पार्टी होगी। तो हम बजट में उस इंफ्रास्ट्रक्चर पे दिए गए पैसे पर तालियाँ बजा रहे थे, विरोध नहीं कर रहे थे। हम इस बात साहब, इस देश में खनिज संसाधन और बाकी स्थितियों के साथ इतना पैसा है हर स्टेट के पास, आप कल्पना नहीं कर सकते हैं। नियम कायदे समझने की शुरू कीजिए। हमारे पास पैसा खत्म हो गया, प्रचार करते करते हम थक चुके हैं, पैसा तो है नहीं। कॉर्पोरेट ने जो पैसा दिया हमने बांटना शुरू कर दिया, छाप भी बिकने को तैयार है, लो यार तुम भी सौ करोड़ लो, तुम तुम्हारा चैनल तुम्हें कितना चाहिए, पाँच सौ करोड़ चाहिए, ये लो तुम भी ले लो, सबको देना शुरू किया। फिर हम रिजर्व बैंक के पास गए, तीन लाख करोड़ हमको चाहिए। तीन लाख करोड़ इसलिए चाहिए क्योंकि रिजर्व बैंक देश का ही है ना, और देश की जनता ने हम ही को चुना है ना, और हम ही को देश चलाना है ना, तो हम ही देश हो गए ना।
उर्जित पटेल इस चक्कर में नहीं फंसे, निकल गए। Arvind Subramanian chief economic adviser इस चक्कर में नहीं फंसे क्योंकि आप डाटा सामने नहीं आने देना चाहते हो। तो हम जो डाटा आज बता रहे हैं, भाई ये संयोग ही है ना कि अभी तक डाटा कंप्यूटर पे आ रहा है। अब तो सरकार ने यह व्यवस्था कर दी है कि डाटा लीक होना ही नहीं चाहिए। लीक से मतलब जनता को जानकारी नहीं मिलनी चाहिए और नेता जो कहेगा वही डाटा आपके पास आएगा मीडिया के माध्यम से। और इसीलिए बजट के बाद से पत्रकार जो एक्रेडिटेशन लेकर चलते हैं, हम लोग भी एक्रेडिटेड जर्नलिस्ट हैं, इस एक्रेडिटेशन के साथ चलते हैं कि हम लोग कहीं भी आ जा सकते हैं। फाइनेंस मिनिस्ट्री में उनके यहाँ ताला लग गया, खबरदार। सरकार ने ही एक्रेडिटेशन दिया कि आप अंदर आ सकते हैं, सरकार ने ही कह दिया आप अंदर नहीं आ सकते हैं क्योंकि हमारा यहाँ फाइनेंस मिनिस्ट्री चल रही है। तो फाइनेंस मिनिस्ट्री चल रही है तो बजट जब आपके सामने से आया, अगले दिन से जो बिजनेस कवर करने वाला जर्नलिस्ट है उसका रास्ता बंद हो गया, यानी ब्यूरोक्रेट और जर्नलिस्ट अब नहीं मिल सकता है। ब्यूरोक्रेट को कमरे में बैठा के प्राइम मिनिस्टर अगर ये कहते हैं सौ दिन के भीतर आप अपनी अपनी फाइल ठीक कीजिए और बताइए आप लोग क्या क्या काम कर रहे हैं, नहीं तो किसी को छोड़ूंगा नहीं। भाई ब्यूरोक्रेट भी जो करप्ट होगा तो डर ही जाएगा ना, क्या करेगा बेचारा, छुपता फिरेगा या फिर काम करना शुरू कर देगा। अधिकतर स्थिति यही है हिंदुस्तान के भीतर में, जो ब्यूरोक्रेसी की स्थिति, कुछ ईमानदार लोग भी हैं तो उन ईमानदार लोगों को किस रूप में कहां पर शंट किया जाता है या भेजा जाता है, ये तीन चार ब्यूरोक्रेट्स के नाम अखबारों के जरिए आपको बार बार पढ़ने में आते होंगे, किस रूप में किया जाता है। एक स्थिति यह है। दूसरी स्थिति क्या है? दूसरी स्थिति शुरुआती दौर में 2014 के बाद से एचआरडी मिनिस्ट्री में ऐसा किया गया व्यवस्था कि आरएसएस का स्वयंसेवक वहां पर भर्ती होने लगे, क्योंकि वो एजुकेशन सिस्टम को लेकर आरएसएस लगातार बड़ी सेंसिटिव रहती है, वहां पर भर्ती होने लगी। इसीलिए 14 के मैनिफेस्टो में जिस बात का जिक्र था कि हम न्यू एजुकेशन पॉलिसी लेकर आएंगे, वो एजुकेशन पॉलिसी कब आई? 2014 से लेकर 2019 के बीच में नहीं आ सकी, जो कि 100 दिन में आनी थी। 2014 का बीजेपी का मैनिफेस्टो उठाइए, देख लीजिए, हम न्यू एजुकेशन पॉलिसी लेकर आएंगे, नहीं ले पाए। स्वयंसेवक की वहां भर्ती हो गई। अब धीरे धीरे उसकी हर डिपार्टमेंट में मान लीजिए भर्ती होगी, तो स्वयंसेवक ब्यूरोक्रेट हो जाए, ब्यूरोक्रेट स्वयंसेवक हो जाए, कैसे देश चलेगा? एक दूसरी, नागपुर की जमीन है, बड़े लोग सेंसिटिव होते हैं, बाबा साहब अंबेडकर का नाम लेते हैं, आरक्षण का सवाल होता है, उफन पड़ते हैं। कोई इस बात को समझने के लिए तैयार नहीं है। मौजूदा वक्त में अंडर सेक्रेटरी लेवल पे या ज्वाइंट सेक्रेटरी लेवल पे सरकार जो भर्ती कर रही है, जिसमें इस ऐलान के साथ कर रही है कि वो उस क्षेत्र का माहिर व्यक्ति है, इसने बहुत पानी पर काम किया है, वो सरकार तय कर रही है कि इसने पानी पर काम किया मान लीजिए, या इसने एजुकेशन पे काम किया, या इसने एविएशन पे काम किया है, या इसने डिजिटल पे काम किया है, उसको हम ज्वाइंट सेक्रेटरी रैंक पे ले आएंगे और सीधे हम रख देंगे उस प्रोफेशनल को। हम लोग खुश हो जाते हैं, अरे अब प्रोफेशनल आ गया।
सरकार ने तय किया है वो किस रूप में प्रोफेशनल है, उसको ले आके भर्ती करना है। यूजीसी की सीटें कम हो रही हैं, सबसे कम सीट पिछली बार हुई जो जारी की गई, आने वाले वक्त में भी होगी। तो जब सरकार बैकडोर से आरक्षण भी खत्म कर रही है, हिंदुस्तान की पॉलिटिकल पार्टी सोई हुई है, उसे समझ ही नहीं आ रहा है कि राजनीति कैसे करें। हर लेवल पे इस रूप में काम हो रहा है, तो इसमें पानी कहाँ मैटर करेगा? और आप चिंतित हैं इस पानी को लेकर कि पानी कैसे काम होगा। पानी के आप कंज्यूमर हैं, थोड़ा इसको मान लीजिए। आपके पास पैसा है तो पानी मिलेगा, पैसा नहीं है तो नहीं मिलेगा। इसका मतलब जरा समझने की कोशिश कीजिए। रोजगार हम नहीं देंगे, शुद्ध हवा हम नहीं देंगे, पानी भी नहीं देंगे। घर की स्थिति जिस स्थिति में ला दिया गया, वो बिजनेस मॉडल पूरा डिस्ट्रॉय किया गया है। यानी मनमोहन सिंह का दौर और पीवी नरसिम्हा राव के दौर को अगर आप इकोनॉमिकली समझने की कोशिश कीजिएगा तो धीरे-धीरे आप महसूस कीजिएगा, अगर 2008 की मंदी भी भारत पे असर नहीं डाल पाई, 2010 से 11 तक देखिएगा तो हम लोग लग्जरी मूड में थे, हम लोग कंज्यूमर थे। हर नए नौकरी करने वाला लड़का जो था ईएमआई के जरिए जिंदगी जी रहा था। पूरी फिलॉसफी मोदी ने आके बदल दी, सारी चीजें खत्म हो गई। और इसके पीछे कोई ज्ञान नहीं है। ज्ञान होता तो आप अल्टरनेटिव खड़ा करते, हम अल्टरनेटिव भी खड़ा नहीं कर रहे हैं, जो चला आ रहा था हम उसको भी ध्वस्त कर रहे हैं। अब आप क्या करोगे? पाषाण काल में जाओगे? किस तरीके से जीवन जियोगे आप? ये आपको तय करना है। और जो पब्लिक तो तभी होगी ना जब लीडर होगा। लीडर है ही नहीं साहब, पब्लिक कहां से होगी? मीडिया कैसे होगा जब लीडर नहीं होगा? पार्लियामेंट के भीतर दबी कुची जबान में आप आवाज उठा पाओगे उन चंद लोगों की जो मान लीजिए लड़ाई भी लड़ रहे हैं, उससे काम कैसे चलेगा? वो दबी कुची जबान भी दब जाएगी। तो लीडर तो चाहिए इस देश को, क्योंकि हमारा पूरा सिस्टम जिस पॉलिटिकल एस्पेक्ट में चलता है उसको कॉन्स्टिट्यूशनल ये राइट दिए गए हैं कि वही चीजों को निर्धारित करे। एक आखिरी बात, कभी मौका मिले तो अपने बच्चों के डेमोक्रेसी के बारे में सीबीएसई कोर्स में क्या पढ़ाया जा रहा है जरा देख लीजिएगा। 2017 से पहले क्या पढ़ाया जाता होगा वो किताब भी खोज ले आइएगा। डेमोक्रेसी किसे कहते हैं, यूनिसेफ ने इस पे बड़ा काम किया और यूनिसेफ यानी यूनाइटेड नेशन के मातहत आने वाले जो 150 से ज़्यादा देश हैं वहां पर डेमोक्रेसी क्या है वही पढ़ाया जाता है। हमारे यहाँ भी वही पढ़ाया जा रहा था। 17 में जब चीज़ें चेंज होनी शुरू हुई एजुकेशन को लेकर भी, न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2019 इलेक्शन के बाद आई है वैसे, जो पूरी तरह प्राइवेटाइज की दिशा में जा रही है।
लोकतंत्र की परिभाषा बदल दी गई है। जो बच्चा पढ़ेगा, अब सिक्स में पढ़ाई कर रहा है, क्योंकि सिक्स्थ में नागरिक शास्त्र की किताब में डेमोक्रेसी क्या है ये शामिल हो जाता है। तो आपके बच्चे, हम डेमोक्रेसी शब्द इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि उसको सुन के लोगों में थोड़ी सी हरकत होती है। किसी भी विषय में, चाहे वो इतिहास, चाहे पॉलिटिकल साइंस, इवन ज्योग्राफी, ये तो संयोग मानाइए कि आरएसएस की शाखा में सुबह सुबह डंडे से अनडिवाइडेड इंडिया बनाया जाता है और आने वाले वक्त में ये पूरा भारत हमारा होगा, ये कहा जाता है। ये संयोग से बच्चों को अभी नहीं बताया जा रहा है। किताब में वो नक्शा नहीं है जिसमें अफगानिस्तान भी हमारा होगा, पाकिस्तान भी हमारा होगा, ये भी होगा, वो भी होगा, सब हो जाएगा हमारा। तो हम जिस एजुकेशन को देंगे वही एजुकेशन बच्चे लेंगे ना, और वो बच्चे जब लेंगे तो हायर एजुकेशन में जाएँगे ना, और हायर एजुकेशन में जाएँगे तो किसी भी बात की परिभाषा वही होगी ना जो उन्हें पढ़ाया गया होगा। पढ़ाने के लिए देश की सेंट्रल यूनिवर्सिटी में साढ़े पाँच हजार पद खाली हैं। साढ़े पाँच हजार पदों पर जो नियुक्तियाँ होनी थी उसमें यह होता है कि यूजीसी लोगों को भेजती है और स्टेट लेवल पे जो वहाँ पर एजुकेशन मिनिस्ट्री होती है और मुख्यमंत्री होती है उसका दखल होता है, दोनों मिलके अपॉइंटमेंट करते हैं। लेकिन नई सरकार ने ऐसी व्यवस्था की है, सारी अपॉइंटमेंट सेंट्रल लेवल पे होगी, यानी साढ़े पाँच हजार अपॉइंटीज जो हो सकते हैं, हो सकता है लायक हो, हम नहीं कर सकते हैं, लेकिन वो स्वयंसेवक ही होंगे। ये आप सोचिए। हम इसलिए इस बात का जिक्र कर रहे हैं क्योंकि डीयू में हमने देखा है, दिल्ली यूनिवर्सिटी को हम देख पा रहे हैं। दूसरा रूप, दिल्ली यूनिवर्सिटी के पैरेलल में एक अशोका यूनिवर्सिटी बनी। अशोका यूनिवर्सिटी में कोई भी अपने बच्चे को एडमिशन ह्यूमैनिटीज में कराना चाहता था। वहाँ के वीसी बड़े शानदार आदमी, पिछले महीने उन वीसी साहब को भी हटा दिया गया क्योंकि वो शानदार आदमी थे। इंडियन एक्सप्रेस में लेख, भानु प्रताप मेहता जो हैं वो लेख भी लिखा करते थे, बहुत अच्छा लेख लिखा करते थे, क्वेश्चन किया करते थे, पढ़ाया करते थे कि आपको क्रिटिकल होना चाहिए, सवाल करने चाहिए, डेमोक्रेसी के ये नियम है। और दुनिया की जो तमाम यूनिवर्सिटीज़ की यूनिवर्सिटीज़ है वहाँ और अशोका यूनिवर्सिटीज़ के बीच में मैक्सिमम बच्चों का ट्रांसफ़र था, जो वहाँ के बच्चे यहाँ के कोर्स पढ़ते थे, यहाँ से वहाँ जाते थे। ख़त्म हो गया, दिल्ली यूनिवर्सिटी तो पीछे चली गई। हमारे यहाँ दुनिया से जो बच्चे आते हैं, ये भी बहुत इंटरेस्टिंग है, हम लोग जिस बात का जिक्र कर रहे हैं बार बार कि दुनिया से जो बच्चे पढ़ने आते हैं उनकी तादाद जो है पिछले पाँच बरस में 2013-14 तक जितने बच्चे आते थे जब तक मनमोहन सिंह की सरकार थी, और मौजूदा वक्त में जो बच्चे आते हैं उनकी तादाद इतनी कम हो गई है कि लगभग दो बिलियन डॉलर का भारत को नुकसान हो रहा है, क्योंकि वो कन्वर्शन होता है डॉलर या पाउंड का रुपए में, तो उसको जारी रिजर्व बैंक करता है। तो रिजर्व बैंक ने जारी किया कि जो बच्चे पढ़ने आते थे हमारे यहाँ अब इतनी बड़ी तादाद में कम हो गए हैं, और हमारे यहाँ से जो बच्चे बाहर पढ़ने जाने वाले हैं उनमें लगभग 27 परसेंट का इजाफा हो गया है।
ब्रेन ड्रेन हो रहा है, पॉलिसीज सत्ता अनुकूल रहेगी, जनता अनुकूल नहीं रहेगी। पार्लियामेंट के भीतर या लोकतंत्र के तहत जो कॉन्स्टिट्यूशन इजाजत देता है चेक एंड बैलेंस की, वो स्थिति नहीं रहेगी। तो क्या फर्क पड़ता है आने वाले वक्त में आपके स्टेट के मिनिस्टर यह भी कहें आपका मकान हम सीमेंट का बनवा देंगे, सिर्फ पाँच परसेंट चाहिए, तो आप क्या करेंगे? कहेंगे बनवा दो यार, सीमेंट का मकान बन जाएगा, कभी नहीं गिरेगा। आप ये नहीं समझ पाएँगे सीमेंट का मकान गिरने से क्या होता है। ये जो पिलर्स लगे हैं मेट्रो के नागपुर शहर में, उस जगह पर सिर्फ पिलर लगने, जो सीमेंट के पिलर हैं और सीमेंट की सड़क जब बन जाएगी, डेढ़ से दो मीटर पानी तुरंत नीचे गया। आने वाले वक्त में कितना जाएगा हम नहीं कर सकते हैं। ये तुरंत नीचे चला गया। सीमेंट एब्जॉर्ब नहीं करता है पानी को, कोलतार एब्जॉर्ब करता है। लेकिन पानी की चिंता हम लोग कर रहे हैं, नदियों की चिंता कर रहे हैं, लेकिन अपनी सुविधाओं की चिंता भी कर रहे हैं। ये सारी चीजें ठीक वैसी ही है जैसे हम लोग का जिंदगी जिस रूप में चल रही है, इसमें महात्मा गांधी की क्या जरूरत है? कोई जरूरत नहीं है। सिर्फ नोट पे देख के हम खुश हो जाते हैं, जानते हैं। लेकिन महात्मा गांधी ऐसे वक्त में अहिंसा के जरिए भारत में संघर्ष कर रहे थे जिस पीरियड में वर्ल्ड वार चल रहा था। हिटलर को भी खत लिख रहे थे, गुरु तुम जो कर रहे हो आने वाले वक्त में ये तुम्हारा नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। और यकीन जानिए, इटली जाइएगा तो मुसोलिनी का नाम आप नहीं ले सकते हैं, जर्मनी जाइएगा तो हिटलर का नाम आप नहीं ले सकते हैं। उस देश के लोग सामाजिक तौर पर बहिष्कृत कर चुके हैं उसको। हम लोग गए थे, हम लोग को बाकायदा हमारे गाइड जो थी वहाँ की, उन्होंने बताया आप जिक्र मत कीजिएगा, चूंकि आप लोग जर्नलिस्ट हैं तो हमसे ही सारे डिस्कशन कर लीजिए जो करना है। तो क्यों किया गया, क्या किया गया, वो लोग नहीं मानते हैं अच्छा दौर। तो ना कोई रहा है ना कोई रहेगा, लेकिन पॉलिटिक्स तो रहनी चाहिए।